Dark psychology. आज की इस वीडियो में हम इसी बुक के बारे में जानेंगे और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प्स दिए गए हैं। अगर आपको कोई स्पेसिफिक टॉपिक जानना हो, जैसे Persuasion, Cold Reading, ये सब क्या है और इसे कैसे यूज़ करें, तो आप टाइम स्टैम्प की हेल्प ले सकते हैं। हालांकि मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी कि अगर आप इनके बारे में पहले से नहीं जानते तो इसे शुरू से सुने, क्योंकि ऑथर ने इसे बहुत अच्छे से सीक्वेंस में बताया है। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं इस बुक को इसके इंट्रोडक्शन से। मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में। इंट्रोडक्शन, प्रस्तावना। यह एक ऐसी पुस्तक है जो आपको दिए गए सुझावों के साथ खुद को आगे बढ़ने का रास्ता दिखाएगी। सिद्ध मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाओं के संदर्भ में यह आपको हेरफेर के विज्ञान को समझने में मदद करेगा और आप जो चाहते हैं उसे पाने के लिए dark psychology की समझ का उपयोग कैसे कर सकते हैं यह बताएगा। यह पुस्तक आपके जीवन को बदल सकती है और आपको सही विकल्प चुनने में मार्गदर्शन कर सकती है, क्योंकि आप दूसरों को प्रभावित करने का कौशल हासिल कर सकते हैं। इसे टालते मत रहो। हर दिन जब आप देरी करते हैं वह नियंत्रण में ना रहने का एक और दिन होता है। मानव मनोविज्ञान में हेरफेर और हैक करना सीखने के माध्यम से आप जो भी परिणाम चाहते हैं उसे प्राप्त करने की शक्ति प्राप्त कर सकते हैं। इन तकनीकों और समझ का उपयोग सदियों से शक्तिशाली और सफल मनुष्यों द्वारा किया जाता रहा है, चाहे वे अरबों डॉलर की व्यवसायी हों, शीर्ष पोकर खिलाड़ी हों या एक कुशल प्रलोभनकर्ता हो। पन्ने पलटे और किसी और के नहीं बल्कि स्वयं के प्रभाव में एक स्वतंत्र व्यक्ति बने। एक बार जब आप dark psychology की दुनिया से पर्दा उठाने का फैसला कर लेते हैं तो आप पीछे नहीं हट सकते। आप मानव स्वभाव की वह समझ प्राप्त करने में सक्षम होंगे जो बहुत कम लोगों ने कभी हासिल की है। यह एक प्रसिद्ध कहावत है कि महान शक्ति के साथ बड़ी जिम्मेदारी भी आती है, और यह dark psychology का सच है।
हालांकि यदि आप इस मौलिक आसवन को पुस्तक के रूप में पढ़ रहे हैं या सुन रहे हैं Audiobook के फॉर्मेट में, तो आप मनोविज्ञान के बारे में कुछ सबसे शक्तिशाली सिद्धांतों को सीखने की राह पर हैं। इस पुस्तक का लाभ उठाने से पहले आपको कोई विशेष समझ रखने की आवश्यकता नहीं है, बस जो कुछ सिखाया गया है उसे सीखने और उस पर चिंतन करने की क्षमता की आवश्यकता है, साथ ही उसे लागू करने की भी। इस पुस्तक के साथ आप उन रहस्यों को जानने में सक्षम होंगे जो केवल कुछ ही लोगों के पास होते हैं और वास्तव में समझते हैं। साथ ही आप dark psychology की गहरी सच्चाइयों को समझने में सक्षम होंगे। इस पुस्तक में ऐसी युक्तियां और सिद्धांत शामिल हैं जिनका उपयोग दुनिया के सबसे शक्तिशाली, शैतानी और कुटिल दिमागों और प्रभावशाली लोगों द्वारा दूसरों को हेरफेर करने के लिए किया गया है। यह पुस्तक आपको वास्तविक जीवन के केस अध्ययनों की पेशकश करके मनोवैज्ञानिक हैक्स और उन्हें कैसे लागू किया जाता है, इसका एक व्यापक रिकॉर्ड भी प्रदान करेगी, जिससे आपके लिए यह समझना आसान हो जाता है कि पूरे इतिहास में उनका उपयोग कैसे किया गया था। अंधेरे मनोविज्ञान की सच्चाइयों का उपयोग करके आपके पास दूसरों से वह सब करवाने के लिए आवश्यकता सभी उपकरण होंगे जो आप चाहते हैं। कभी-कभी किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व या आपके विश्लेषण के आधार पर आपको एक पूरी तरह से नई हेरफेर तकनीक की आवश्यकता होती है जो उसके व्यक्तित्व के लिए अच्छा काम करे। जब तक आप ऐसे लोगों पर प्रयोग करने का प्रयास नहीं करेंगे, तब तक आप इसे कभी भी नहीं जान पाएंगे कि क्या काम करता है और क्या नहीं। प्रयोग करें, साधन संपन्न बने और अपनी तकनीक विकसित करें। पुस्तक में उल्लिखित तकनीकों में समायोजन और संशोधन करने के लिए तैयार रहें। जब तक आपको बुनियादी बातें सही मिलती हैं, आप जो आपके लिए काम करता है उसके आधार पर बदलाव कर सकते हैं।
किसी निश्चित व्यक्ति के लिए क्या काम करेगा और क्या नहीं, यह जानने के लिए आपको एक सभ्य पाठक या विश्लेषक बनना होगा। कृपया करके इस बुक को पूरा सुनें। उदाहरण के लिए, अपराध बोध उत्पन्न करना और दोषारोपण को खेल खेलना अधिक विनम्र और नम्र व्यक्तित्व वाले किसी व्यक्ति पर काम कर सकता है। हालांकि अधिक आत्मविश्वासी व्यक्ति इसके झांसे में नहीं आएगा। उन्हें एक अलग दृष्टिकोण की आवश्यकता हो सकती है, जैसे तार्किक तर्क या उन्हें प्रशंसा देना। कुछ दृष्टिकोण दूसरों की तुलना में कुछ व्यक्तित्व प्रकारों पर बेहतर काम करेंगे। कभी-कभी आपको अपना स्वयं का संयोजन तैयार करने के लिए दो से तीन तकनीकों को संयोजित करना पड़ सकता है जो काम करता है। इसे लचीला रखना सीखें और जिस प्रकार के व्यक्तित्व से आप निपट रहे हैं उसके अनुसार इसे अपनाएं। यदि आप लोगों के विचारों, कार्यों, विचारधाराओं और व्यक्तित्व को समझना चाहते हैं तो खुले रहें और उनके बारे में जितना हो सके उतना सीखें। गैर निर्णयात्मक और सुलभ रहें। नए विचारों को अपनाएं। आपके पास पहले से मौजूद ज्ञान को तोड़ मरोड़ कर प्रयोग करें। आप अपने बारे में और अधिक जानेंगे और इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि आप उन रोज़मर्रा के लोगों के बारे में और अधिक जानेंगे जिनसे आप मिलते हैं और उन्हें उन कार्यों के लिए मनाने, प्रभावित करने और प्रेरित करने का मौका मिलेगा जो आप उनसे कराना चाहते हैं। मनोविज्ञान के भीतर छिपे उपकरणों को अनलॉक करने के लिए इस पुस्तक को अपना मार्गदर्शक मानें। तकनीकों की सूची वाली एक किताब के विपरीत जो आपके पास क्या करना है इसके बारे में कुछ विचारों के अलावा कुछ नहीं छोड़ेगी। इस पुस्तक के साथ आपको शुरुआत से लेकर उन्नत चरण तक जाने के लिए रोड मैप मिलेगा, जिसमें हेरफेर की कला महारत हासिल करने से लेकर अपने दोस्तों, परिवार और अजनबियों को हिप्नोसिस या सम्मोहित करने में सक्षम एक शक्तिशाली सम्मोहनकर्ता बनने तक सब कुछ शामिल है।
हालांकि यह एक छोटी किताब की तरह लग सकती है, पर मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि हमने आपके सबसे शक्तिशाली स्वयं को वास्तव में प्रकट करने के लिए आवश्यक सभी जानकारी संकलित की है। आपका जीवन बदलने वाला है और मैं आपके लिए उत्साहित हूँ। तैयार हो जाइए और मनोविज्ञान के उन गहरे रहस्यों को उजागर करने के लिए तैयार हो जाइए जिनके बारे में दुनिया नहीं चाहती है कि आप जानें। तो क्या आप अंधेरे मनोविज्ञान यानी कि dark psychology की गहराई में यात्रा करने के लिए तैयार हैं? Chapter one, dark psychology. Dark psychology से हमारा क्या तात्पर्य है? मनोविज्ञान का विचार लोगों को स्वयं को समझने में मदद करके उनकी मदद करना है। dark psychology उन मानसिक कमजोरियों का उपयोग करने के बारे में है जो लोगों को वह करने के लिए प्रेरित करती है जो आप उनसे कराना चाहते हैं। मैं जानता हूँ कि कई लोगों को यह अटपटा लगता है, लेकिन यह उतना बुरा नहीं है जितना आप सोचते हैं। सच तो यह है कि आपके आसपास हर जगह dark psychology के उपकरण आपके दिमाग को नुकसान पहुंचा रहे हैं। फेसबुक ने अपने उपयोगकर्ताओं को सामग्री को क्यूरेट करके और उनके मूड को मापकर एक परीक्षण चलाया। वे ये देखना चाहते थे कि लोगों को अधिक सकारात्मक सामग्री दिखाने की तुलना में अधिक नकारात्मक सामग्री दिखाने से उनकी खबरों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। पत्रिकाएं और विज्ञापन जॉन्सिस के साथ बने रहना या कुछ ना खोने की आपकी ज़रूरत पर खेलना पसंद करते हैं और ऐसा करने पर वे जो कुछ भी बेच रहे हैं आप उसकी ओर आकर्षित हो जाते हैं। समाचार आपके द्वारा पहले से साझा किए गए दृष्टिकोण से आपको सहमत कराने का प्रयास करने के लिए नियंत्रित विचारों का एक चक्र प्रदान करता है। दुनिया मनोविज्ञान के अंधेरे उपयोग से भरी पड़ी है और अधिकांश समय आप इसका लाभ पाने के बजाय इसका लाभ ही प्राप्त कर रहे होते हैं। यह बदलने ही वाला है।
dark psychology हम सभी की मजबूरियों, ज़रूरतों और इच्छाओं को पहचानने के बारे में है और इसका उपयोग हम जो चाहते हैं उसे पाने के लिए किया जा सकता है, चाहे वह नुकसान को डर हो या जॉनसिस के साथ बने रहने की इच्छा हो या वांछित महसूस करने की आवश्यकता हो या सही महसूस करने की आवश्यकता हो। ये चीज़ें हमारे निर्णयों और हमारे आवेगों का मार्गदर्शन करती हैं, चाहे हम उन्हें पसंद करें या नहीं। वैकल्पिक रूप से, चाहे हम उन्हें चाहें या नहीं, लोग हर दिन अपने हितों के विरुद्ध केवल इसलिए कार्य करते हैं क्योंकि वे एक भावनात्मक स्थिति में होते हैं जो आपके कार्यों को निर्देशित करता है। जब आप इन भावनात्मक ट्रिगर्स का पता लगा लेते हैं तो यह केवल समय की बात है कि आप उस व्यक्ति के कार्यों का मार्गदर्शन करना शुरू कर सकते हैं, उनके व्यवहार को बेहतर ढंग से नियंत्रित कर सकते हैं और यहाँ तक कि उनमें हेरफेर भी कर सकते हैं। जिस व्यक्ति के साथ आप छेड़छाड़ कर रहे हैं, उसके भावनात्मक ट्रिगर्स का पता लगाना और उन्हें निभाना शुरू करना महत्वपूर्ण है। आप किसी स्थिति में होने वाली सबसे बुरी स्थिति के बारे में डर के बीज बोने से शुरुआत करते हैं। इसके बाद एक समाधान पेश किया जाता है कि एक कथा शुरू की जाती है कि कैसे चीज़ें दूसरे व्यक्ति की कल्पना की तुलना में बहुत कम बुरी थी। आइए एक उदाहरण पर विचार करें। आप कुछ ऐसा कह सकते हैं, जब मैंने प्रॉम नाइट के लिए आपके सैंडल पहने तो मुझे जूते के छूटने की भयानक आवाज़ सुनाई दी। मैं निश्चित रूप से मर चुका था कि यह टूट गया। तभी मुझे एहसास हुआ कि कोई अपने फ़ोन पर वीडियो देख रहा था। क्या यह मनोरंजक नहीं है? ओह, और यह मुझे याद दिलाता है कि क्या मैं आगामी सप्ताहांत पार्टी यानी कि वीकेंड पार्टी के लिए सैंडल की जोड़ी फिर से उधार ले सकती हूँ। आपने कुछ नहीं किया, लेकिन उस व्यक्ति को भय और राहत के चक्र से गुजारकर सकारात्मक मोड़ पर ले आए। उपरोक्त उदाहरण में तत्काल राहत मिलती है कि सैंडल अच्छी स्थिति में है।
दूसरा व्यक्ति अधिक सकारात्मक और ग्रहणशील मानसिक ढांचे में आ जाता है कि जिससे उनसे वह काम करवाना आसान हो जाता है जो आप उनसे चाहते हैं। मनोवैज्ञानिक स्तर पर पीड़ित तीव्र भावनाओं के एक चक्र का अनुभव करता है। डर उन्हें असहज, चिंतित और घबरा देता है। इसके बाद तत्काल आशा, सकारात्मकता और राहत मिलती है। यह वह उपकरण है जो इस बात पर प्रकाश डालता है कि आपने और दूसरों में इन सभी मानसिक ट्रिगर्स को कैसे खोजा जाए। यह यह भी मानता है कि हमारा दिमाग जितना अद्भुत है, दक्षता के नाम पर वे कई शॉर्टकट अपनाते हैं जो उन्हें कुछ सरल हमलों के प्रति संवेदनशील बना देता है। आदर्श रूप से हमारे दिमाग को हमें सिर्फ इसलिए दुखी नहीं करना चाहिए क्योंकि हमने कोई नकारात्मक विचार रखा है, और फिर भी यह हर समय होता है। हम इधर-उधर घूम रहे हैं, अच्छा समय बिता रहे हैं, अच्छा दिन बिता रहे हैं, और कोई कुछ कहता है या कुछ करता है, शायद महत्वहीन भी, और फिर भी अचानक हमारा मूड बदल जाता है और हमें संतुलन में वापस आने के लिए संघर्ष करना पड़ता है। हालांकि हमारा दिमाग केवल कुशल होने के लिए काम कर रहा है, वे पूर्ण होने के लिए काम नहीं कर रहे हैं। और जब आप इसे समझते हैं तो आप यह समझते हैं कि जब लोगों के साथ व्यवहार करने की बात आती है तो आपके पास एक बड़ा अवसर है। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि आप समझते हैं कि कुछ चीज़ें हैं जिनसे खुद को सुरक्षित रखने के लिए आपको सीखने की ज़रूरत है। आपकी इच्छाएं और आपकी ज़रूरतें हैं। आप उन चीज़ों को पूरा करने के लिए कितनी दूर तक जाने के लिए तैयार हैं? क्या आप जानते हैं आपकी खरीदारी के ट्रिगर्स क्या हैं? आपके भावनात्मक ट्रिगर्स क्या हैं? या आपके पास तो हैं, लेकिन क्या आप इनके बारे में पूरी तरीके से जागरूक हैं? कौन सी चीज़ आपको तनावग्रस्त, भ्रमित, क्रोधित, खुश और उत्साहित बनाती है? ये सारी बातें आपके मन के अंदर हैं, वे हर किसी के दिमाग के अंदर हैं।
और जब आप जानते हैं कि उन तक कैसे पहुँचें, अपने आप में और दूसरों में, तो अचानक आपको अधिक स्वतंत्रता, खुशी, उत्साह और संभावना मिलेगी, क्योंकि आखिरकार आप दूसरों को दिखाने और मदद करने के लिए प्रेरित करके अपनी इच्छाओं के जीवन में लाएंगे। हेरफेर या अनुनय, जिसे Persuasion या मैनिपुलेशन कहा जाता है, प्रभाव, बिक्री और ऐसी अन्य चीज़ों से अलग है, क्योंकि यह अवसर लोगों को उनकी कमजोरियों पर खेलकर कार्रवाई करने के लिए मजबूर करने के बारे में होता है। अगले अध्याय में हम हेरफेर की नैतिकता के बारे में बात करेंगे और आपको किस बारे में सोचने की आवश्यकता है। लेकिन अभी मुझे लगता है कि इस पुस्तक को सुनते समय आप क्या उम्मीद कर सकते हैं, इसके लिए मंच तैयार करना महत्वपूर्ण है और कुछ मनोवैज्ञानिक तकनीकों और तरीकों को सीखें जो आपको लोगों को नियंत्रित करने की अनुमति देंगे। dark psychology एक उपकरण है, हथौड़े की तरह। आप इसका उपयोग चीज़ें बनाने के लिए कर सकते हैं या आप इसे लोगों को चोट पहुंचाने के लिए एक हथियार के रूप में उपयोग कर सकते हैं। मर्ज़ी आपकी है। जब आप इस पुस्तक को सुनते हैं या फिर पढ़ते हैं और इन कौशलों का उपयोग करते हैं तो हम कोई नैतिक निर्णय नहीं ले रहे हैं। लेकिन आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप इन तकनीकों को सीखें ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि आपको अपने बारे में बेहतर समझ है और लोग आपके खिलाफ क्या उपयोग कर रहे हैं। दुनिया एक खतरनाक जगह हो सकती है। इन हेरफेर तकनीकों को जानने और लोगों को हेरफेर करने के तरीके जानने से लोगों को आपके प्रति प्रतिक्रिया करने के तरीके और वे आपके साथ कैसे जुड़ते हैं, यह मूल रूप से बदल जाएगा। आप उनकी दया पर निर्भर होने के बजाय अपने भाग्य को नियंत्रित करने वाले व्यक्ति होंगे। हेरफेर का मतलब आकर्षक होना और बहुत सारा करिश्मा पैदा करना है, ताकि दूसरे व्यक्ति को वह करने के लिए बाध्य किया जा सके जो आप उनसे चाहते हैं। ये लगभग अपनी आभा, व्यक्तित्व और आकर्षण के माध्यम से व्यक्तित्व की सम्मोहित करने के समान है।
जब आप आकर्षक और स्पष्ट रूप से बोलते हैं तो लोगों से वांछित कार्य करवाना आसान हो जाता है। हाँ, जब लोगों को वश में करने की बात आती है तो चपटी जुबान रखने और सहजता से बात करने में मदद मिलती है। यदि आप वास्तव में एक मास्टर, प्रभावशाली या प्रेरक बनना चाहते हैं तो सार्वजनिक भाषण या थिएटर कक्षा के लिए साझन आप करें या ज्वाइन कर सकते हैं। आप न केवल अपनी बात को अधिक प्रभावशाली और प्रेरक तरीके से रखना सीखेंगे, बल्कि अधिक आत्मविश्वासी भी बनेंगे, जिससे विषय में आपकी बातों पर और भी अधिक भरोसा करने में मदद मिलेगी। मुखरता और आक्रामकता एक अच्छा प्रभावशाली व्यक्ति बनने की कुंजी है। आप अपनी बात को अधिक दृढ़ता और आत्मविश्वास से रखना सीखेंगे। कुछ बेहतरीन मैनिपुलेटर्स जानते हैं कि अपने लाभ के लिए मौखिक और गैर मौखिक संचार पैटर्न का उपयोग कैसे किया जाए। वे अधिक प्रेरक, शक्तिशाली और आत्मविश्वासपूर्ण व्यक्तित्व धारण करने के लिए अपने शब्दों से लेकर आवाज़ और अभिव्यक्ति तक हर चीज़ को ढाल सकते हैं। चैप्टर टू, अंधेरे लक्षण यानी कि Dark Triads. Dark Triad किसी हॉलीवुड फिल्म की तरह लग सकता है, लेकिन ये dark psychology और विस्तार से इस पुस्तक की आधारशिला है। Dark Triad यानी कि अंधेरे लक्षण तीन व्यक्तित्व प्रकारों को संदर्भित करते हैं जिन्होंने dark psychology की शुरुआत को प्रेरित किया। dark psychology में पाई जाने वाली तकनीकें इन तीन व्यक्तित्व प्रकारों से उत्पन्न होती हैं। वे कौन से बड़े तीन हैं जो अध्ययन के उस क्षेत्र का आधार हैं जो तब इतना विचित्र लग सकता है? तीन व्यक्तित्व प्रकार जो अंधेरे त्रय को बनाते हैं, हालांकि स्वयं व्याख्यात्मक प्रतीत होते हैं, उनकी प्रकृति और उत्पत्ति के बारे में कुछ दुर्भाग्यपूर्ण गलतफहमियों के कारण पहचानना मुश्किल हो सकता है। Dark Triads में मैकियावेलिज्म, नार्सिसिज्म और साइकोपैथी शामिल है।
हालांकि ये ऐसे चित्र चित्रित करने वाले प्रतीत हो सकते हैं जो उन्हें अचंभित कर देते हैं, लेकिन यह अक्सर इतना सरल नहीं होता। लोग मैकियावेलियनिज्म को एक राजनीतिक प्रकार से जोड़ते हैं जिसने द प्रिंस को कुछ ज़्यादा ही गंभीरता से ले लिया, नार्सिज्म जैसे कोई व्यक्ति अपनी छवि के आसक्त हो, और एक मनोरोगी जो सीधे तौर पर एक स्लैशर फिल्म से निकला हुआ व्यक्ति है। इन लक्षणों के वास्तविक जीवन के उदाहरण इससे भी अधिक भयानक हैं, क्योंकि वे आसानी से रडार के नीचे निकल सकते हैं और आम जनता की अज्ञानता के पर्दे के नीचे काम कर सकते हैं। डार्क ट्रायड्स व्यक्ति लक्षणों से जुड़ा है जो बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से एक मजबूत संबंध दिखाता है। अधिकांश लोगों को लग सकता है कि उनमें डार्क ट्रायड्स पर दर्शाए गए कम से कम कुछ गुण प्रकट होते हैं, लेकिन जिन लोगों में ट्रायड्स का एक भाग या यहाँ तक कि तीनों के कुछ संयोजन की बहुत अधिक संलग्नता होती है, वे रोजमर्रा की जिंदगी के किसी भी पहलू में विनाशकारी शक्तियां हो सकते हैं। पहला, मैकियावेलियन फिलॉसफी या फिर मैकियावेलियन दर्शन। यह विशिष्ट चरित्र गुण ज़्यादातर लोगों को दिलचस्पी देता है क्योंकि इसकी जड़ें कम से कम आंशिक रूप से पुनर्जागरण युग में राजनयिक और राजनीतिक दर्शन निकोलो मैकियावेली द्वारा लिखित राजनीतिक दर्शन के काम में है। कैद में रहने के दौरान उन्होंने एक किताब लिखी जिसमें उन सभी सिद्धांतों का विवरण दिया गया जो उन्होंने शासकों और भावी शासकों के लिए सत्ता हासिल करने और बनाए रखने के लिए आवश्यक समझे। इसे उस समय के शासक के पास इस उम्मीद से भेजा गया था कि इससे राजकुमार डी मेडिसी की नज़र में उसे कुछ फ़ायदा होगा। यह पुस्तक राजनेताओं और उन लोगों द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाला खाका बन गई जो व्यापक और प्रभावशाली तरीके से लोगों पर शासन कर सकते हैं।
जबकि अधिकांश लोगों में इनमें से कोई मैकियावेलियन गुण होते हैं, वे शायद ही कभी उन पर कार्य करते हैं। सच्चा मैकियावेलियन इन व्यवहारों को नियंत्रित करने की परवाह नहीं करता है। वे उनके अनुसार ऐसे जिएंगे जैसे कि उनके जीवन के लिए कोई दार्शनिक संहिता हो। यह ध्यान रखना दिलचस्प है कि मानसिक बीमारी का लक्षण होने के बावजूद अधिकांश लोगों के लिए इसे अपनाना और इससे लाभ उठाना सबसे आसान लक्षणों में से एक है। हालांकि लोग इसे विशेषता के साथ पैदा होते हैं, लेकिन इसका समर्थन करने वाले प्रमाण दुर्लभ हैं। अधिकतर मैकियावेलियन में उच्च स्तर के लोगों को बचपन के अधीन होने के कारण इस तरह से बनाए जाने की अधिक संभावना होती है जिसमें पालन पोषण की ठंडी शैली शामिल होती है और सब कुछ सरसत लगता है। वास्तविक जीवन के उदाहरण हाई मार्च मास्टर मैनिपुलेटर हैं जो कई लोगों के जीवन को बर्बाद करने में सक्षम हैं, जबकि कई लोगों को उन लोगों के बारे में सिखाने की क्षमता रखते हैं जो सत्ता का खेल खेलते हैं और उनके आसपास खुद को कैसे संभालना है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई जिज्ञासावश उनके बारे में जानने का इरादा रखता है। जीवन के किसी क्षेत्र में उनसे निपटना या उन्हें जीवन से जो चाहते हैं जिज्ञासावश उनके बारे में जानने का इरादा रखता है। जीवन के किसी क्षेत्र में उनसे निपटना या वे जीवन से जो चाहते हैं उसे पाने के लिए उनकी कुछ आदतों को अपनाना। ये लोग सीखने के इच्छुक किसी भी व्यक्ति को ढेर सारा ज्ञान प्रदान करते हैं। मैकियावेलियन से हम क्या सीख सकते हैं? हालांकि अधिकांश लोगों में मैकियावेलियनवाद के लक्षण उच्च नहीं हो सकते हैं, Dark Triad के इस चरण से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। इससे कुछ ऐसे तत्व हैं जिनसे आम लोग सीख सकते हैं कि वे जो चाहते हैं उसे प्राप्त कर सकते हैं या कम से कम अधिक शांतिपूर्ण जीवन जी सकते हैं जहां उनका लगातार फ़ायदा नहीं उठाया जा रहा है।
वह अंतिम भाग उन लोगों के बारे में अधिक बात करता है जो मैकियावेलियन पैमाने पर बहुत नीचे हैं और बहुत अच्छे या सहमत होने की प्रवृत्ति रखते हैं। कई मायनों में बेहतर जीवन बनाने की क्षमता Dark Triad के इस हिस्से में पाई जाती है। अगर कोई जानता है कि क्या देखना है और इसका बुद्धिमानी से उपयोग करना है। हाई मैक होने के कई बुरे पहलू हैं, लेकिन इस प्रकार के व्यक्ति से सीखने के इच्छुक रहने के कुछ बड़े फायदे भी हैं। धैर्य और प्रतिष्ठा के सबसे बड़ी चीज़ों में से एक है जिसे कोई मैकियावेलियन से छीन सकता है। शॉर्टकट में निवेश करने के प्रति अनिच्छुक मैकियावेलियन हमें सिखाते हैं कि शक्ति और सफलता की सीढ़ी चढ़ते समय धैर्य महत्वपूर्ण है। लोग भी महत्वपूर्ण हैं, इसलिए सही लक्ष्यों को चुनना और सीखना ताकि वे शीर्ष पर पहुंच सकें, यह तेजी से और महत्वपूर्ण है। यदि कुछ गुप्त रूप से किया जाना है तो अपनी नाक साफ रखते हुए इसे करने के लिए किसी को खोजें। एक अच्छी प्रतिष्ठा आपके लिए बहुत कुछ करेगी। दूसरे, नार्सिज्म यानी कि आत्ममुग्धता। आत्ममुग्धता यानी कि नार्सिज्म उन लक्षणों में से एक है जिसे नज़रअंदाज करना आसान है, क्योंकि हम लगातार इससे घिरे रहते हैं। यह सिर्फ एक विशेषता नहीं है जो लोगों को अपनी तस्वीरें लेने के प्रति आकर्षित करती है। यह संयमित आहार संस्करण है जिसका अधिकांश लोगों पर कम नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। गहरे रंग का प्रकार दुर्व्यवहार का कारण बन सकता है, बदमाशी, तोड़फोड़ और नार्सिसिस्ट और उनके रास्ते में आने वाली किसी भी व्यक्ति के लिए परिणामों की एक पूरी श्रृंखला। हालांकि इसे एक मानसिक विकार के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है, या कम से कम इसका एक हिस्सा या लक्षण, इसे पहचानना बहुत मुश्किल हो सकता है, यहाँ तक कि पेशेवरों के लिए भी। यह स्वयं को अनेक प्रकार से प्रच्छन्न कर सकता है तथा अनेक आकार एवं रूप ले सकता है। इन विभिन्न प्रकार की आत्ममुग्धता का तोड़ दिया जाएगा ताकि पाठक संभावित विषाक्त और अंधेरे प्रकार से रोजमर्रा की चलने वाली नार्सिज्म आत्ममुग्धता को बेहतर ढंग से फिल्टर कर सकें।
ग्रैंडियोस नार्सिसिस्ट। अनेक प्रकार के नार्सिसिस्ट होते हैं, जिसमें से एक है ग्रैंडियोस नार्सिसिस्ट। इस प्रकार का नार्सिसिस्ट उस शास्त्रीय छवि की है जिसे कोई व्यक्ति अंधेरे त्रय या अंधेरे लक्षण के इस पैर के बारे में सोचते समय देखने की उम्मीद कर सकता है। यह वह व्यक्ति है जो संभवतः बेहतरीन कपड़े पहनता है, चाहे वे इसे खरीद सके या नहीं। उनके पास बड़े पैमाने पर अहंकार है। वे उस बिंदु पर हदकार हैं, हकदार हैं, जहां वह मनोरोगी पक्ष की सीमा तय करते हैं। वे इस बात को लेकर जुनूनी हैं कि लोग उन्हें कैसे देखते हैं, आदि। इस तरह के आत्म इस तरह के आत्ममुग्ध लोग कम खतरनाक लग सकते हैं क्योंकि उन्हें पहचानना बहुत आसान है। लेकिन मूर्ख मत बनो, ये लोग बहुत आकर्षक और करिश्माई होते हैं। चीज़ों को देखने का उनका भव्य तरीका उन्हें आत्मविश्वास की झूठी हवा देता है जो लोगों को उनकी ओर खींचता है। इससे भी कोई खास मदद नहीं मिलती है। जब वे मूड में होते हैं तो काफ़ी उदार दिखाई देते हैं। नार्सिसिस्ट प्रकार इसे हल्के में नहीं लिया जाना चाहिए। ये लोग अंधेरे त्रय में बाकी सभी लोगों की तरह सहानुभूति की अविश्वसनीय कमी के साथ विशेषज्ञ जोड़-तोड़ करने वाले हैं। इसके अलावा वे जितने दिखते हैं उससे कहीं अधिक असुरक्षित हैं और जैसे ही उन्हें लगेगा कि उनकी आलोचना हो रही है, वे क्रोधित हो जाएंगे। यदि उन्हें लगता है कि इससे उनका नाजुक अहंकार बहाल हो जाएगा तो वे आपकी प्रतिष्ठा को नष्ट कर देंगे या आपको नष्ट करने का प्रयास करेंगे। घातक नार्सिसिस्ट ये उस तरह के प्रकार के आत्ममुग्ध लोगों की कहीं अधिक हैं और उन्हें आसानी से मनोरोगी समझ लिया जा सकता है। सभी आत्ममुग्ध लोगों की तरह उनके पास भी अपने बारे में भव्य विचार होंगे, भले ही उक्त भव्यता का कोई सबूत ना हो। ये उस प्रकार के आत्ममुग्ध लोग हैं जो सत्ता और रुतबे के निरंतर सपनों में से इतने ग्रस्त हो जाते हैं कि सभी आत्ममुग्ध लोग उन्हें पाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं।
वे जो चाहते हैं उसे पाने के लिए नैतिक सीमाओं को पार करने की अधिक संभावना रखते हैं और हर किसी से अपेक्षा करते हैं कि वे जो कुछ भी करते हैं उसमें उन्हें न्यायसंगत माना जाए, क्योंकि उन्हें बस वही मिल रहा है जो उनके पास बकाया है। वे हर किसी से विशेष व्यवहार और अनुग्रह की अपेक्षा रखते हैं। जब आप इन तत्वों को कम या बिल्कुल भी सहानुभूति ना रखने का हस्ताक्षर गुणों के साथ जोड़ते हैं, साथ ही उनकी उनकी पागल महत्वाकांक्षाएं उनके हेरफेर के कौशल के साथ मिश्रित होती हैं, तो आपके पास एक चलता फिरता बारूद का ढेर होता है जो बस विस्फोट करने और अनगिनत जिंदगियों को बर्बाद करने की प्रतीक्षा कर रहा है, ताकि वे वह हासिल कर सकें जिसके वे हकदार हैं। इस तरह के लोग ऐसी चीज़ें करेंगे जिन्हें सचेत रहने वाले अधिकांश नैतिक लोग अपने सही दिमाग में रहते हुए करने पर विचार नहीं करेंगे। गुप्त नार्सिसिस्ट। ये नार्सिसिस्ट का एक और टाइप है। इस नार्सिसिस्ट को पहचानना सबसे मुश्किल हो सकता है, क्योंकि वे अक्सर अपने नार्सिज्म को जिस तरह से पेश करते हैं उससे लोगों को उनके लिए खेद महसूस हो सकता है। अन्य आत्ममुग्ध लोगों की तरह ही लोगों की कम देखभाल करते हुए वे लोगों को उन्हें उन परिस्थितियों के शिकार के रूप में देखने में बहुत अच्छे हैं जिन्हें वे नियंत्रित नहीं कर सकते। वे इस बारे में बहुत बात करेंगे कि वे कितने स्मार्ट, प्रतिभाशाली या आमतौर पर किसी तरह से श्रेष्ठ हैं। वे राजनीति, भूगोल या यहाँ तक कि गलत समय पर पैदा होने में अपनी सफलता की कभी ना दोष देंगे। वे एक ऐसे व्यक्ति के रूप में सामने आएंगे जिनके पास उस दुनिया में उनके लिए सब कुछ था जो उनके खिलाफ था। इस प्रकार के लोगों को अक्सर अवसादग्रस्त समझ लिया जाएगा और लोग उनके लिए खेद महसूस करना चाहेंगे। यहाँ एक गलती होगी क्योंकि इस प्रकार के लोग अत्यधिक निष्क्रिय रूप से आक्रामक होते हैं।
हालांकि संघर्ष से डरना ही उनके इस तरह के होने का एकमात्र कारण नहीं है। वे खुद को श्रेष्ठ मानते हैं और अपने जीवन में लोगों के साथ गेम खेलने का आनंद लेते हैं। वे आपको धीरे-धीरे तोड़कर और अपनी दुनिया में लाकर खुद का निर्माण कर सकते हैं, जहां वे आपकी नकारात्मकता को दूर कर सकते हैं। बेशक जिस शून्य को वे भरने की कोशिश कर रहे हैं उसका कोई आधार नहीं है, इसलिए लोग इन लोगों को बचाने की कोशिश में फंसे सकते हैं जब तक कि उनके पास देने के लिए और कुछ नहीं है, बस किसी ऐसे व्यक्ति के लिए फेंक दिया जाए जिसके पास देने के लिए कुछ है। सांप्रदायिक आत्ममुग्ध। अब सांप्रदायिक आत्ममुग्ध लोग ऐसे लोग हैं जो अच्छे काम करना पसंद करते हैं। वे बेघरों को खाना खिलाएंगे, परित्यक्त जानवरों की देखभाल करेंगे, ज़रूरतमंदों को आश्रय देंगे, दूसरों को लाभ पहुंचाने वालों की आयोजना में जाएंगे आदि। यह बहुत बुरा नहीं लगता है, है ना? फिर से विचार करना। बहुत सारी अच्छी चीज़ें करें, लेकिन करते हुए दिखना होगा, अन्यथा उनके लिए उन्हें करने का कोई मतलब नहीं है। उनमें अगले आत्ममुग्ध व्यक्ति जितनी ही सहानुभूति की कमी है, लेकिन उन्हें भी किसी अन्य आत्ममुग्ध व्यक्ति की तरह ही प्रशंसा की आवश्यकता है। यही कारण है कि जो परोपकारी कार्य करते हैं वे करते हैं, वे अहंकार को बढ़ावा देने के लिए इसमें शामिल हैं जो इन चीज़ों को करने के लिए उन्हें मिलने वाली प्रशंसा से मिलता है। अंदर से उनमें अब भी वही भावना है। श्रेष्ठता जो इस चरित्र विशेषता के साथ आती है और यह अक्सर उन्हें पता चले बिना दिखाई देगी। वे आंड, बरडूर, दिखावा करने वाले, घृणित और अहंकारी हो सकते हैं, यहाँ तक कि उन लोगों या जानवरों के संबंध में भी जिसकी मदद के लिए वे खुद को समर्पित करते हैं। इस प्रकार के लोग इंसानों को किसी भी अन्य संकीर्णतावादी की तरह ही उपकरण के रूप में देखते हैं और जो भी उनके और उस पूजा को आराधना के बीच आने की कोशिश करता है जिसे वे महसूस करते हैं कि वे योग्य हैं, वे उसे तुरंत खत्म कर देंगे। हम उनसे क्या सीख सकते हैं? हालांकि इस प्रकार के लोगों से पूरी तरीके से बचना ही हमारे लिए बेहतर है, फिर भी कुछ मूल्यवान सबक हैं जो हम उनसे सीख सकते हैं।
एक बात के लिए उनका बाहरी आत्मविश्वास उन्हें महिलाओं के लिए लगभग अप्रतिबोध्य बना देता है, क्योंकि अधिकांश नार्सिज्म यानी कि आत्ममुग्ध वाले पुरुष होते हैं। लेकिन इस तथ्य पर बाजी पलटती दिख रही है। उनके आत्मसम्मान की उथली भावना उनके द्वारा खेले जाने वाले स्टेटस गेम के साथ मिलकर उन्हें आत्मविश्वास और करिश्मा के प्रतिमान की तरह बनाती है। वे अपने आसपास के लोगों के निहत्था करने के लिए जादू का उपयोग करने का एक तरीका भी जानते हैं। कोई भी इस बात से आश्चर्यचकित हो जाएगा कि थोड़ा सा आकर्षण और चापलूसी किसी भी सामाजिक स्थिति में कितना असर डाल सकती है। नार्सिस्टों के पास यह बहुतायत में होता है और यह आमतौर पर नए लक्ष्यों के साथ उनके कई जोड़-तोड़ों की शुरुआती कदम होता है। इसे अपने लक्ष्य के अनुरूप बनाएं और वे और भी तेज़ी से आपके हाथों में आ जाएंगे। साइकोपैथ्स, मनोरोगी। मनोरोगियों के पास Dark Triad के तीन भाग होते हैं और वे आसानी से उस सूची में सबसे ऊपर आते हैं जिन पर ध्यान देना चाहिए, खासकर यदि आप उनमें से नहीं हैं। हालांकि ध्यान देने वाली बात पहले दिलचस्प बात यह है कि हालांकि सभी मनोरोगी आत्ममुग्ध होते हैं, यानी कि नार्सिज्म वाले, आत्ममुग्ध लोग आवश्यक रूप से मनोरोगी नहीं होते हैं। यह जानना उन कमजोरियों में से एक हो सकता है जो आपको एक मनोरोगी को पहचानने में मदद कर सकता है। यदि आप खुद को किसी मनोरोगी के साथ रास्ते में आते हुए पाते हैं। मनोरोगी की पहचान एक असामाजिक व्यक्तित्व विकार एपीडी के रूप में की जाती है। इसमें बहुत सारी विशेषताएं हैं जो आत्ममुग्धता के समान हैं, जिन्हें जनता द्वारा गलत समझा जाता है। ये अक्सर अज्ञानता या गलत सूचना के कारण होता है, जैसे कि हॉलीवुड फिल्मों में मनोवैज्ञानिक सीरियल किलर को दिखाया जाता है। हालांकि यह छवि पूरी तरीके से झूठ नहीं होती है, मुख्यतः क्योंकि ये लोग अंधेरे त्रय यानी कि लक्षण के भीतर दुर्व्यवहार करने वाले और सिलसिलेवार हत्यारे बनने की सबसे अधिक संभावना रखते हैं।
कई मनोरोगी समाज में घुलने मिलने में बहुत अच्छे होते हैं। मनोरोगी अक्सर सुशिक्षित और बुद्धिमान होते हैं, भले वे भले ही वे समाज में कितनी अच्छी तरीके से घुल मिल जाएं। उनके बारे में सच्चाई जानने में मदद करने का एक तरीका है। सबसे पहले उनमें अक्सर स्वयं के प्रति वही भव्य भावना होगी जो बाध्यकारी, झूठ बोलने और अत्यधिक जोड़-तोड़ वाले व्यवहार के साथ मिश्रित होती है, जो नैतिकता या दूसरों की भलाई के लिए कोई सम्मान नहीं दिखाती है। एक बात तो यह है कि शोध से पता चलता है कि वे जैसे ही वैसे ही पैदा करते हैं। इसका मतलब यह है कि आपका औसत मनोरोगी, चाहे शिक्षित हो या नहीं, संभवतः कम उम्र से ही बुरे व्यवहार का इतिहास दिखाएगा। उनका आपराधिक रिकॉर्ड भी हो सकता है। इतिहास में मनोरोगियों के उदाहरण मनोरोगियों पर किए गए मस्तिष्क स्कैन से पता लगता है कि मस्तिष्क की वे हिस्से जो तब सक्रिय होते हैं जब अधिकांश लोग तनाव या अपराध बोध या सहानुभूति महसूस करते हैं, जब उन्हें उत्तेजनाएं दी जाती हैं, इस प्रकार की भावनाओं को ट्रिगर करने के लिए होती है, तो निष्क्रिय रहते हैं। उनकी स्वायत्त प्रणाली, जो लड़ाई या उड़ान और प्रतिरक्षा प्रणाली आदि जैसे चिंतनशील प्रतिक्रियाओं के लिए काफ़ी हद तक जिम्मेदार है, अधिकांश लोगों से अलग तरीके से जुड़ी हुई है। मनोरोगी के प्रकार के आधार पर आप पाएंगे कि वे अक्सर उत्कृष्ट होते हैं और वकील, स्टॉक ब्रोकर, हत्यारे, सेल्सपर्सन, सर्जन और काफ़ी आश्चर्यजनक रूप से शेफ जैसे व्यवसायों में उच्च सांद्रता में पाए जाते हैं। वे क्या और कैसे काम करते हैं? उच्च कार्य प्रणाली। जबकि लोग सोचते हैं कि मनोरोगी शब्द अखंड है, इसकी दो उपश्रेणियां हैं जिन्हें समझना महत्वपूर्ण है यदि किसी को यह जानना है कि क्या देखना है। इनमें से पहला उच्च क्रियाशील मनोरोगी है। ये लोग अधिक नियंत्रित और गणना करने वाले होते हैं। उनके सीरियल किलर बनने और उस ऊर्जा को अपने करियर जैसे किसी और चीज़ में लगाने की बहुत कम संभावना होती है।
इस प्रकार के मनोरोगियों को कंपनियों की सीईओ जैसी उच्च शक्ति वाली नौकरियों पर देखे जाने की अधिक संभावना है। ये मत सोचिए कि ये उन्हें बाकी समाज जैसा बनाता है। ये लोग अभी भी शातिर शिकारी हैं जो अपने रास्ते में आने वाले किसी भी व्यक्ति को उस निर्ममता को ख़त्म कर देंगे जो ज़्यादातर लोग करने में सक्षम नहीं हैं। ये अनगिनत लोगों को आजीविका खोने की कीमत पर हत्या करने या किसी व्यवसाय को बर्बाद करने से नहीं डरते। ये पछतावे या शर्म करने में असमर्थ हैं और अपने कार्यों पर उन्हें कोई नींद नहीं आएगी। कम कार्यशीलता। ये वे प्रकार हैं जो हम सिनेमा घरों में स्लैशर फिल्मों में देखते हैं। कम कार्य करने वाले मनोरोगी को आमतौर पर अपनी प्रवृत्ति और भावनाओं को प्रबंधित करने में बहुत अधिक कठिनाई होती है, इसीलिए उनके सीरियल किलर बनने की संभावना कहीं अधिक होती है। हालांकि वे उस तरह से काम नहीं करते जिस तरह से अधिकांश लोग कल्पना करते हैं। वे अपने पीड़ितों को आकर्षण या चमक-दमक से आकर्षित करने की अधिक संभावना रखते हैं। यही वह समय होता है जब वे अपने लक्ष्यों का जीवन बर्बाद करने की तैयारी करते हैं। वे अभी भी गणना कर रहे हैं, लेकिन उन प्रवृत्तियों का पुनर्निर्देशित नहीं कर सकते हैं जिस तरह से उनके उच्च कार्यशील समकक्ष करते हैं। वे अभी भी छुपाने में बहुत अच्छे हैं। सामान्य स्थिति के पर्दे के नीचे अपनी वास्तविक स्वरूप को पहचानना। वे बड़े झूठे होते हैं, इसलिए दोहरी ज़िंदगी जीना उनके लिए मुश्किल नहीं होता। वे आमतौर पर अच्छी तरह से शिक्षित भी होते हैं, इसलिए अपने कार्य को छिपाना कोई बड़ी उपलब्धि नहीं है। क्योंकि मनोरोगी आमतौर पर बुद्धिमान लोग प्रतीत होते हैं, इसलिए इस बात पर भरोसा ना करें कि खुद को इतनी आसानी से त्याग देंगे। हम उनसे क्या सीख सकते हैं? अब चाहे मनोरोगी कितने भी खतरनाक क्यों ना हो, उनके पागलपन के विशिष्ट ब्रांड के बावजूद उन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। उनके पास सिखाने के लिए बहुत कुछ है, खासकर उन लोगों के लिए जो जीवन में ऊर्ध्वगामी गतिशीलता की तलाश कर रहे हैं। हमारे बीच के इन कुशल शिकारियों को कई कारणों से अध्ययन करना अच्छा है।
जिनमें से सबसे स्पष्ट कारण शायद किसी की सुरक्षा है। हालांकि वे किसी भी जनसंख्या को लगभग एक प्रतिशत ही बनाते हैं, फिर भी जब आप विचार करेंगे कि पृथ्वी ग्रह पर कितने लोग हैं तो आप पाएंगे कि यह अभी भी बहुत सारे लोग हैं। इसका मतलब यह है कि इस बात की बहुत अच्छी संभावना है कि हर कोई अपने जीवन में कम से कम एक मनोरोगी से मिलेगा। इसलिए शायद यह सबसे अच्छा होगा कि आप जानें कि उन्हें कैसे पहचानें और अपने और अपने करीबी लोगों के सर्वोत्तम हितों के लिए उनके अनुसार कार्य कैसे करें। सबसे अच्छी चीज़ों में से एक जो हम मनोरोगियों से सीख सकते हैं वह है किसी भी कार्य से अपनी भावनाओं को अलग करने की उनकी क्षमता। हालांकि अधिकांश लोगों द्वारा इसमें समान स्तर तक महारत हासिल नहीं की जा सकती, लेकिन इसे कुछ हद तक अपनाया जा सकता है। अपने आसपास की चीज़ों और लोगों से अलगाव पाना अपने आप में एक महान लक्ष्य हो सकता है। किसी को हर उस चीज़ और हर उस व्यक्ति के प्रति उदासीन होने की ज़रूरत नहीं है जिसे वह जानता है और प्यार करता है। यह काफ़ी अच्छा है कि कोई व्यक्ति अकेलेपन को अपनाना सीख ले ताकि वह अपने स्वार्थ पर अधिक ध्यान केंद्रित कर सके। मनोरोगी तनाव से आसानी से प्रभावित नहीं होते हैं। इससे उन्हें किसी भी स्थिति का शांतिपूर्वक आकलन करने और उसके अनुसार कार्य करने की क्षमता मिलती है। इसके अलावा विश्लेषण के अनुसार उनके पक्षाघात से पीड़ित होने की संभावना नहीं है। उनकी स्वायत्त प्रणालियाँ इस बात का एक बड़ा कारण है कि वे जोखिम लेने से अवचलित हैं। चैप्टर थ्री, दूसरों को प्रभावित करने के लिए उपयोग की जाने वाली सामान्य रणनीतियाँ और तकनीकें। पहली, ब्रेन वॉशिंग। ब्रेन वॉशिंग आसानी से नहीं होती है और इसके प्रभावी होने में काफ़ी समय लग सकता है। इस चरण में सिद्धांत की प्रक्रिया के साथ-साथ इसे शामिल करने वाले सभी तत्वों पर ध्यान केंद्रित करने की भी सबसे अधिक संभावना है। मीडिया और जो फिल्में देखी जा रही हैं उनमें बहुत से लोग अनुनय, Persuasion को एक दुष्ट तरीके के रूप में देखते हैं जो उन लोगों द्वारा किया जाता है जो भ्रष्ट करने, प्रभाव डालने और सत्ता पाने की कोशिश कर रहे हैं।
कुछ लोग जो उपदेश की शक्ति पर भरोसा करते हैं, सोचते हैं कि उनके आसपास के लोग अपने दिमाग के साथ-साथ अपनी आदतों को भी नियंत्रित करने का प्रयास कर रहे हैं। आमतौर पर उपदेश की प्रक्रिया कहीं अधिक परिष्कृत तरीके से होती है और इसमें वे खतरनाक तरीके शामिल नहीं होते हैं जिनसे अधिकांश लोग इसे जोड़ते हैं। यह चरण निश्चित रूप से और भी अधिक जानकारी में प्रवेश करेगा कि उपदेश क्या है और यह विषय की मानसिकता को कैसे प्रभावित कर सकता है। दूसरा, हिप्नोसिस, सम्मोहन। अगले प्रकार का अंधकारमय मनोविज्ञान है जिसका मैं खुलासा करूंगा। सम्मोहन क्या है? इसकी बहुत सारी परिभाषाएं हैं। अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन सम्मोहन को एक सहायक इंटरफेस के रूप में समझाता है, जहां सम्मोहनकर्ता सुझाव देता है जिसका प्रतिभागी जवाब दे सकता है और उसे जवाब देना चाहिए। हालांकि यह dark psychology बन जाता है जब सम्मोहनकर्ता ऐसे सुझाव देना शुरू करता है जो प्रतिभागी के अपने वातावरण में कार्य करने के तरीके को नुकसान पहुंचा सकता है या बदल सकता है। अधिकांश लोग जो सम्मोहन से गुजरते हैं वो इसे नींद जैसी ट्रांस अवस्था की ओर संकेत करते हैं। हालांकि सम्मोहन प्रतिभागी ज्वलन कल्पनाओं, संवेदनशील सुझावशीलता और केंद्रित जागरूकता की स्थिति में है। यह नई अवस्था उन्हें सम्मोहनकर्ता द्वारा दी गई सिफारिशों के प्रति अधिक संवेदनशील बना देती है। बहरहाल, अधिकांश विशेषज्ञ इस बात से सहमत हैं कि अंधेरे मनोविज्ञान यानी कि dark psychology के एक भाग के रूप में सम्मोहन या हिप्नोसिस का प्रभाव वास्तविकता नहीं है। यद्यपि विषय में कुछ बदलावों को स्वीकार करने के लिए मन को समझाना संभव है, लेकिन यह संभव नहीं है कि विषय इस प्रणाली के माध्यम से अपनी संपूर्ण सोच प्रणाली को बदल सके। कई प्रमाणित मनोवैज्ञानिक पेशेवर इस माध्यम का उपयोग विषय को अपने दिमाग को नियंत्रित करने के बजाय दर्द प्रबंधन और आत्म सुधार की दिशा में सहायता करने के लिए करते हैं।
तीसरा, मैनिपुलेशन, हेरफेर। dark psychology, अंधेरे मनोविज्ञान के शीर्ष रैंकिंग प्रकारों में से यह एक है, जो नियंत्रित कर सकता है कि कोई व्यक्ति कैसे सोचता है। मनोवैज्ञानिक हेरफेर यानी कि मैनिपुलेशन, जैसा कि मैं इस पुस्तक में इसे हेरफेर के रूप में संदर्भित करूंगा, एक प्रकार का सामाजिक प्रभाव है जो दूसरों के निर्णयों का प्रभावित करने के लिए काम करता है। यह हेरफेर करने वाले और हेरफेर किए जाने वाले लोगों के हितों को आगे बढ़ाने के लिए अपमानजनक, गुप्त और भ्रामक दृष्टिकोण को अपनाता है, जबकि अधिकांश लोग यह पहचान लेते हैं कि उनके साथ छेड़छाड़ की गई है, लेकिन वे यह समझने में विफल रहते हैं कि यह एक प्रकार का मन पर नियंत्रण है। चालाकी से छुटकारा पाना बहुत मुश्किल हो सकता है, क्योंकि यह उन लोगों के बीच होता है जो एक दूसरे को अच्छी तरीके से जानते हैं। हेरफेर के कारण विषय के पास किसी मामले में कोई विकल्प नहीं होता। उनके दिमाग में आधा सच और पूरा झूठ भरा होता है, जिससे वे पूरी स्थिति से तब तक बेखबर रहते हैं जब तक कि बहुत देर नहीं हो जाती। जैसे ही उन्हें समय से पहले चीज़ों की स्थिति का पता चलता है, अंततः उन्हें अपने लक्ष्य प्राप्त करने के लिए एजेंट द्वारा ब्लैकमेल किया जाता है। विषय मामले के बीच में फंसा रहता है, क्योंकि अगर चीज़ें बिगड़ती हैं तो अंततः वे ही दोष लेंगे। आखिरी, Persuasion यानी अनुनय। dark psychology का एक और रूप जो हेरफेर के समान काम करता है, वह Persuasion यानी कि अनुनय है। यह भाग विषय की प्रेरणाओं, व्यवहारों, इरादों, विश्वासों और दृष्टिकोणों को प्रभावित करता है। विरोधाभासी विचारों वाले लोगों को सहमत करने के लिए। Persuasion अनुनय। dark psychology का एक और रूप जो हेरफेर के समान काम करता है, वह Persuasion यानी कि अनुनय है।
यह भाग विषय की प्रेरणाओं, व्यवहारों, इरादों, विश्वासों और दृष्टिकोण को प्रभावित करता है। विरोधाभासी विचारों वाले लोगों को सहमत करने के लिए संचार के एक आवश्यक रूप को प्रभावित करने के लिए अनुनय का उपयोग हमारे रोज़मर्रा के जीवन में विभिन्न चीज़ों के लिए किया जा सकता है। इस प्रक्रिया के दौरान चाहे मौखिक हो या लिखित, शब्दों का उपयोग दूसरे प्रश्न को तर्क, भावनाएँ या जानकारी देने के लिए किया जाता है। अनेक प्रकार के अनुनय उपलब्ध हैं, उन सभी का कोई बुरा इरादा नहीं है। हालाँकि वे सभी किसी चीज़ के बारे में विषय के दिमाग को बदलने के लिए काम करते हैं। एक राजनीतिक उम्मीदवार चुनाव के दिन किसी विशेष व्यक्ति के लिए मतदाता या विषय को वोट देने के लिए प्रयास करने के लिए टीवी पर आता है। टीवी या ऑनलाइन विज्ञापन किसी विषय को एक विशेष उत्पाद खरीदने के लिए प्रेरित करने का प्रयास करता है। ये सभी प्रकार के अनुनय यानी कि Persuasion हैं जो विषय के विचार पैटर्न को बदलने का आमादा है। धोखे को अंधेरे यानी कि dark psychology का एक रूप माना जा सकता है, जो चीज़ों और घटनाओं के बारे में असत्य या आशंकित सत्य के साथ विषय की मान्यताओं का प्रभावित करता है। हालाँकि धोखा, प्रचार, दुष्प्रचार, हाथ की चालाकी, ध्यान भटकाना, छिपाना या यहाँ तक कि छलावरण से लेकर कुछ भी हो सकता है। धोखा एक गंभीर प्रकार की अंधेरे मनोविज्ञान की प्रणाली है जो पीड़ित के लिए अत्यधिक खतरनाक हो सकती है, क्योंकि उसे चल रहे dark psychology के बारे में पता नहीं हो सकता है। पीड़ित को हर आवश्यक संदेह से परे आश्वस्त किया जाता है कि जो कहा जा रहा है वह सच के अलावा और कुछ नहीं है, जबकि मामला इसके विपरीत है। यदि छिपाई गई जानकारी विषय के खतरे में डाल दे तो धोखा अधिक खतरनाक हो सकता है। हालाँकि जिस क्षण एजेंट को मकसद के धोखे के रूप में पहचानना या पता लगाना शुरू कर देता है, उन्हें उस व्यक्ति पर भरोसा करने में परेशानी होने लगती है।
फिर भी धोखा हमेशा बुरे उद्देश्यों से जुड़ा नहीं होता है। इसका लक्ष्य किसी रिश्ते को टूटने से बचाना भी हो सकता है। Chapter four, what is persuasion? अनुनय क्या है? जब व्यक्ति अनुनय के बारे में सोचते हैं तो वे निश्चित रूप से अक्सर कई समाधान निकालेंगे। कुछ लोग विज्ञापनों के साथ-साथ अपने आसपास देखे जाने वाले विज्ञापन और मार्केटिंग पर भी विचार कर सकते हैं, जो एक अलग वस्तु के बजाय एक विशिष्ट वस्तु के अधिग्रहण को प्रेरित करता है। अन्य लोग राष्ट्रीय राजनीति के संबंध में अनुनय के बारे में सोच सकते हैं और यह भी कि संभावित लोग एक और मतदान के लिए नागरिकों के दृष्टिकोण को कैसे मनाने का प्रयास कर सकते हैं। ये दोनों अनुनय के उदाहरण हैं क्योंकि संदेश विषय के विश्वास को बदलने का प्रयास कर रहा है। अनुनय, जिसे इंग्लिश में Persuasion कहा जाता है, जीवन में स्थित हो सकता है और यह विषय के साथ-साथ संस्कृति पर भी महत्वपूर्ण प्रभाव डालने वाला एक अत्यंत प्रभावी दबाव है। विपणन, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, कानूनी निर्णय और राष्ट्रीय राजनीति सभी निश्चित रूप से इस बात से प्रभावित होंगे कि अनुनय कैसे काम करता है और परिणाम स्वरूप यह निश्चित रूप से विषय को समझने में भी काम करेगा, जैसा कि देखा जा सकता है। अनुनय और मन पर नियंत्रण के विभिन्न अन्य प्रकारों के बीच कुछ महत्वपूर्ण अंतर हैं, जिनके बारे में हम इस मैनुअल को अब तक बता चुके हैं। उनके दिमाग और उनकी पहचान को बदलने के लिए निश्चित रूप से एकांत में रहने पर उपदेश, साथ ही सम्मोहन चिकित्सा की आवश्यकता होती है। एक समायोजन निश्चित रूप से अंतिम लक्ष्य तक पहुँचने के लिए केवल एक ही व्यक्ति की सेवा करेगा, जबकि अनुनय केवल उनके दिमाग को कंडीशनिंग करके किया जा सकता है। उसी तरह एक पूरी टीम, यहाँ तक कि संस्कृति को उनके विश्वास करने के तरीके को बदलने के लिए मनाने के लिए बड़े पैमाने पर अनुनय का उपयोग करना भी संभव है। यह इसे और अधिक विश्वसनीय बना सकता है और संभवतः असुरक्षित भी, क्योंकि यह केवल एक ही विषय के दिमाग के बजाय एक ही समय में कई व्यक्तियों के दिमाग को बदल सकता है।
बहुत से लोग इस गलतफहमी में पड़ जाते हैं कि वे अनुनय के प्रभावों के प्रति संवेदनशील नहीं हैं। उनका मानना है कि वे निश्चित रूप से किसी भी प्रकार की बिक्री पिच को देखने में सक्षम होंगे जो उनके रास्ते में आती है, चाहे प्रतिनिधि एक वस्तु या कुछ मौलिकता की पेशकश कर रहा हो, और उसके बाद जो परिदृश्य हो रहा है उसे समझ सकते हैं, साथ ही पता लगा सकते हैं अपने अपने तर्क से निर्णय। कुछ परिस्थितियों में ऐसा होने की सबसे अधिक संभावना है। जब कोई व्यक्ति तर्क का उपयोग करता है तो वह हर पल में जो कुछ भी सुनता है उसके आगे नहीं झुकता, खासकर अगर यह पूरी तरह से उनके विचारों के विपरीत जाता है, भले ही बहस कितनी भी ठोस क्यों ना हो। इसके अलावा अधिकांश विषय निश्चित रूप से टीवी के साथ साथ महंगी कारों और ट्रकों या बाजार में नवीनतम वस्तु खरीदने से संबंधित संदेशों को रोकने में सक्षम होंगे। अक्सर अनुनय का कार्य कहीं अधिक परिष्कृत होने की संभावना होती है और साथ ही उन्हें जो बताया जा रहा है उसके बारे में अपना दृष्टिकोण विकसित उनके लिए कठिन हो सकता है। जब अनुनय का कार्य उठाया जाता है तो बहुत से लोग इसे प्रतिकूल दृष्टि से देखते हैं। वे निश्चित रूप से एक विक्रेता या एक ठग पर विचार करेंगे जो उन्हें अपने सभी विचारों को बदलने के लिए प्रोत्साहित करने का प्रयास कर रहा है और समायोजन होने तक यह संभवतः उन पर दबाव डालेगा और उन्हें परेशान करेगा। हालांकि यह अनुनय के बारे में सोचने का एक तरीका हो सकता है। इस प्रक्रिया का उपयोग आमतौर पर प्रतिकूल तरीके के बजाय अनुकूल तरीके से किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पर सिविल सेवा परियोजनाएं व्यक्तियों को सिगरेट पीने से रोकने के लिए प्रेरित कर सकती हैं या पुनः उपयोग अनुनय के प्रकार हो सकते हैं जो विषय के जीवन को बढ़ा सकते हैं। यह केवल अनुनय की प्रक्रिया का उपयोग करके किया जाता है। अनुनय के पहलू विभिन्न प्रकार के मन नियंत्रण की तरह जब अनुनय की बात आती है तो विशेष पहलुओं पर ध्यान दिया जाना चाहिए। ये घटक सटीक रूप से यह निर्दिष्ट करता है कि अनुनय क्या है, यह सुनिश्चित करने के लिए कि अधिक पहचाने जाने योग्य है।
2003 में प्लॉफ के अनुसार अनुनय या Persuasion को एक प्रतीकात्मक प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया गया है, जिसमें बातचीत अन्य व्यक्तियों को मुफ्त विकल्प के वातावरण में एक संदेश के प्रसारण के माध्यम से किसी मुद्दे के बारे में अपने विचारों या कार्य को बदलने के लिए मनाने का प्रयास करती है। उन चीज़ों में एक जो अनुनय को विभिन्न प्रकार के मन नियंत्रण से अलग बनाती है, विषय को अक्सर मुद्दे में अपने स्वयं के निःशुल्क चयन करने की अनुमति दी जाती है। भले ही अनुनय के तरीके विषय के दिमाग को विशिष्ट दिशाओं में बदलने के लिए काम करने की संभावना रखते हों, विषय यह चुन सकता है कि वे किस विधि पर विश्वास करना चाहते हैं, यदि वे कोई वस्तु खरीदना चाहते हैं या अन्यथा, या आदि वे मानते हैं कि अनुनय के पीछे का सबूत उनके मन को बदलने के लिए पर्याप्त ठोस है। अनुनय में कुछ ऐसे पहलू मौजूद हैं जो इसे निर्देशित करते हैं। इन पहलुओं में निम्नलिखित चीज़ें शामिल हैं। अनुनय प्रतीकात्मक है। निश्चित रूप से प्रतिनिधि शामिल होगा जो जानबूझकर विषय या टीम को प्रभावित करने की कोशिश कर रहा है। आत्म अनुनय इस प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण घटक है। विषय आमतौर पर राजी नहीं किया जाता है और इसके अलावा उन्हें अपनी पसंद चुनने की आज़ादी भी दी जाती है। ऐसे कई तरीके हैं जिनसे प्रभावशाली संदेश भेजे जा सकते हैं, जिनमें व्यक्तिगत रूप से नेट, रेडियो या साथ में टेलीविज़न शामिल है। बातचीत अतिरिक्त रूप से अशाब्दिक या मौखिक रूप से भी हो सकती है। आइए अनुनय के इन पहलुओं को थोड़ा गहराई से देखते हैं। अनुनय का प्रारंभिक घटक यह है कि इसका प्रतीकात्मक होना आवश्यक है। किसी को किसी विशेष तरीके से सोचने या कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए आपको उन्हें यह बताने में सक्षम करना होगा कि उन्हें अपने विचारों को क्यों बदलना चाहिए। इसमें बिल्कुल नया पहलू प्राप्त करने के लिए शब्दों, रूप और चित्रों का उपयोग शामिल होने की संभावना है। आप अपनी बात प्रकट करने के लिए तर्क या असहमति शुरू करने के लिए शब्दों का उपयोग कर सकते हैं। तस्वीरें उस सबूत को प्रकट करने का एक शानदार साधन है जो किसी व्यक्ति को एक या दूसरे रास्ते पर जाने के लिए मनाने के लिए आवश्यक है।
कुछ अशाब्दिक संकेत संभव हैं, फिर भी वे शब्दों और चित्रों के उपयोग जितने प्रभावी नहीं हो सकते। दूसरी तरकीब यह है कि दूसरों के कार्य करने या विश्वास करने के तरीकों को प्रभावित करने के लिए अनुनय का जानबूझकर दूसरों को प्रभावित करने का प्रयास नहीं कर रहे हैं और उन्हें बदलने के लिए अनुनय का उपयोग नहीं कर रहे हैं। प्रेरक संभवतः आपको उसी तरह विश्वास दिलाने के लिए विभिन्न तरीकों का प्रयास करेगा जैसा वे करते हैं। यह कुछ उतना ही बुनियादी हो सकता है जितना कि उनके साथ बहस करना या ऐसे सबूत पेश करना जो उनके दृष्टिकोण को कायम रखते हैं। दूसरी ओर, इसमें बहुत अधिक जुड़ाव शामिल हो सकता है और यहाँ तक कि विषय के दिमाग को बदलने के लिए अधिक धोखेबाज प्रकार भी शामिल हो सकते हैं। अनुनय में उपयोग की जाने वाली विधियों के बारे में इस चरण के बाद में निश्चित रूप से समीक्षा की जाएगी। कैसे बताएँ कि आप एक प्रेरक हैं? इरादा यदि आप अपने शिकार को मूर्ख बनाने का इरादा रखते हैं तो यह चालाकी है। जब लोगों को पता चलता है कि उनके साथ छेड़छाड़ की जा रही है तो वे आमतौर पर खराब प्रतिक्रिया दिखाते हैं। इसलिए जब आप किसी को कुछ समझाने की कोशिश करते हैं तो इस बारे में बड़ी बात करें कि आप उनकी मदद कैसे करना चाहते हैं। उदाहरण, मैं यह अभी केवल आपको बाद में पता चलने की परेशानी से बचाने के लिए कर रहा हूँ। सच्चाई, यदि आप झूठ बोलते हैं तो यह चालाकी है। लोग झूठ बोलने से नफरत करते हैं, इसलिए जब भी आप प्रेरक बनने का प्रयास कर रहे हों तो सुनिश्चित करें कि इसमें प्रशंसनीय अस्वीकार्यता के लिए पर्याप्त सत्य शामिल हो। उदाहरण, मैं ऐसा कुछ क्यों करूँगा? तुम्हें पता है मुझे ठंड से नफरत है, लेकिन डेव हमेशा इस बारे में बात कर रहे हैं कि उन्हें कभी कोट की ज़रूरत नहीं पड़ी। प्रभाव, यदि व्यक्ति के लिए कोई सच्चा लाभ नहीं है तो यह हेरफेर है। जब आप लोगों को प्रभावित करते हैं तो यदि यह उनके हित में काम नहीं करता है तो आपको दोष देना चाहेंगे। अपनी सलाह मानने के नकारात्मक परिणामों की ज़िम्मेदारी से खुद को दूर रखने के लिए दूसरों पर प्रभाव डालना सुनिश्चित करें। उदाहरण के लिए, आपकी पत्नी आपको कभी भी कमरा नहीं देती।
डैन, आप जानते हैं, ग्रेग की पत्नी भी ऐसी है, लेकिन जब वह मिनी वैन के बजाय परिवर्तनीय लेकर घर आता है तो उसने उसे दिखाया कि बॉस कौन है। मुझे यकीन है कि अगर वह अभी यहाँ होते तो आपको परिवर्तनीय के लिए जाने के लिए कहते। बड़ी तस्वीर को ध्यान में रखना महत्वपूर्ण है, लेकिन अत्यधिक प्रेरक लोग दूसरों को प्रभावित करने की अपनी क्षमता में सुधार करने के लिए विशिष्ट तकनीकों का भी उपयोग करते हैं। इनमें से प्रत्येक क्षेत्र में सुधार करके आप इस बात की संभावना बढ़ाते हैं कि मनाने के आपके प्रयास काम करेंगे। साहसी रुख अपनाएं। शोध से पता चलता है कि लोग विशेषज्ञता के बजाय अहंकार को प्राथमिकता देते हैं। मस्तिष्क को कौशल के साथ आत्मविश्वास की बराबरी करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। भारी सबूतों के सामने भी आत्मविश्वास की सही मात्रा लोगों को माफ़ कर देगी या पिछली विफलताओं को दूर कर देगी। लोग आत्मविश्वास को इतना अधिक पसंद करते हैं कि मैं बिना किसी व्यक्तिगत अनुभव के लगभग किसी भी विशेषज्ञ की राय को खारिज कर सकता हूँ। थोड़ा उत्साह और अटूट विश्वास जोड़ें कि मेरी स्थिति सबसे अच्छी है और इससे दबाव बढ़ जाता है। मैं, मुझे विश्वास है और मुझे लगता है जैसे बयानों से बचता हूँ। इसके बजाय मैं वास्तविकता है, मुझे इस बात पर पूरा यकीन है, मुझे पता है जैसे बयानों का उपयोग करता हूँ। चाहे कुछ भी हो, मेरी राय के पीछे खड़ा होना दूसरों को पहले खुद से सवाल करने पर मजबूर करता है। भाषण दर समायोजित करें। सेल्समैन एक कारण से प्रचारकों की तुलना में तेज़ी से बात करते हैं। ऐसी स्थितियों में जहां आपके श्रोता पीड़ित के असहमत होने की संभावना हो, तेज़ी से बोलने से आपकी प्रेरक क्षमता में सुधार आता है। यह अतिरिक्त रूप से जिस चीज़ के बारे में शपथ ले रहा है उसे प्रामाणिकता की हवा देता है। यह साथियों और अधीनस्थों के बीच असंतोष को दूर करने के लिए पर्याप्त हो सकता है। इसमें खरीद फरोख्त में केवल थोड़ी वृद्धि होती है, इसलिए मैं मुसीबत से बाहर निकलने के एकमात्र तरीके के रूप में इस पर भरोसा नहीं करता।
उदाहरण के लिए, जेम्स, मैं समझता हूँ कि यह आपके लिए गर्म विषय है, लेकिन बैठ जाओ और सुनो कि हम क्या कहना चाहते हैं। जानें कि लोग जानकारी को कैसे संसाधित करते हैं। पादरी और वैज्ञानिक दुनिया को अलग तरीके से देखते हैं। एक वैज्ञानिक को यह समझाने की कोशिश करना कठिन हो सकता है कि दुनिया ईश्वर द्वारा बनाई गई है। इसके विपरीत भी ये बात सच है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति दुनिया को कैसे देखता है और जानकारी की व्याख्या कैसे करता है। मैं अपने शब्दों को अनुकूलित करता हूँ और अधिकतम प्रभाव पाने के लिए उस व्यक्ति से संपर्क करता हूँ जिसे मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। किसी धार्मिक व्यक्ति को प्रभावित करते समय मैं विश्वास और योजना जैसे शब्दों का प्रयोग करता हूँ। जब मुझे किसी वैज्ञानिक से सहमत होने की आवश्यकता होती है तो मैं सबूत और अनुसंधान जैसे शब्दों का उपयोग करता हूँ। मैं उस व्यक्ति के शब्दों को सुनता हूँ जिसे प्रभावित करने की कोशिश कर रहा हूँ और फिर वहाँ से चला जाता है। उदाहरण, जेम्स, आपने मुझसे कहा था कि आपको ईश्वर की योजना पर विश्वास है। उसने बिना किसी कारण के हमें एक ही कमरे में नहीं रखा होगा। या सैम, इसका कोई सबूत नहीं है कि जेम्स ने आपका सैंडविच लिया था, लेकिन उसकी मेज़ पर टुकड़े पड़े हैं। कुछ बातों पर कोई भी ऐसे व्यक्ति पर विश्वास नहीं करता जो केवल हमसे सहमत होता है। एक या दो विरोधी दृष्टिकोण साझा करना एक ईमानदार और प्रेरक बातचीत का एक सामान्य हिस्सा है। कोई भी प्रस्ताव पूर्ण नहीं होता है और एक छोटा सा अंतर होने से मुझे यह दिखाने में मदद मिलती है कि मैं समस्याओं को कैसे कम करता हूँ और कैसे दूर करता हूँ। यह मुझे बाद की असहमतियों के लिए मदद मिलती है। जिन लोगों को मुझे समझाने की ज़रूरत है वे समझते हैं हम हर बात पर सहमत नहीं हो सकते। उन्हें कुछ छोटी छोटी और कुछ ऐसी चीज़ें देकर जिन पर वे आसानी से काबू पा सकते हैं।
वे मान लेते हैं कि हर संघर्ष को सुलझाना उतना ही आसान होगा। इससे उन्हें मनाना आसान हो जाता है क्योंकि वे जानते हैं कि मैं समझता हूँ और उनकी गलतफहमियों को दूर कर सकता हूँ। उदाहरण, मैं तुम्हें वहीं रोक देता हूँ, जिम। मैं सहमत हूँ कि कम कर सभी नागरिकों के लिए अच्छा है, लेकिन शीर्ष एक प्रतिशत को हम में से बाकी लोगों की तुलना में अधिक लाभ होता है। तो क्या आप यहाँ कीचड़ में श्रम करते हुए भी उन्हें लाभ देते रहेंगे या बड़े कुत्तों में शामिल होकर दस्तावेज़ पर हस्ताक्षर करने जा रहे हैं? सकारात्मक निष्कर्ष निकालें, दूसरों को प्रभावित करने में बेहतर बनें। यदि लक्ष्य परिवर्तन लाना है तो उस परिवर्तन को प्रोत्साहित करने और निर्देशित करने पर ध्यान केंद्रित करें। मैं जिन लोगों को जिस दिशा में लेकर जाना चाहता हूँ, उन्हें प्रभावित करने का प्रयास करता हूँ। यह उन्हें उस ट्रैक पर ले जाता है जो मैं चाहता हूँ और उनके लिए मेरे साथ बहस करना कठिन बना देता है क्योंकि उनका दिमाग पहले से ही तैयार है। किसी पहले से स्थापित विकल्प को स्वीकार करने और उसके साथ चलने की तुलना में नए विकल्प के साथ आने में अधिक मानसिक प्रयास की आवश्यकता होती है। उन्हें वहाँ ले जाएँ जहाँ उन्हें होना चाहिए, न कि ऐसी जगह जहाँ उन्हें जाने से बचना चाहिए। उदाहरण, तुम्हें चलना पसंद है ना? क्या आप अपनी बेटी को उसकी शादी के दिन गलियारे तक लेकर जाना चाहते हैं? तो मुझे तिजोरी का संयोजन बताएँ और आपको अपने दोनों घुटनों को रखना होगा। सही माध्यम चुनें। कुछ चीज़ें व्यक्तिगत रूप से कठिन होती हैं। एक बड़ा कारण है कि हर नौकरी के लिए साक्षात्कार से पहले बायोडाटा की आवश्यकता होती है। आमने-सामने की बातचीत भावनाओं को इस तरह से निर्णय लेने के लिए अनुमति देती है जैसे कि पाठ, वीडियो और या ऑडियो नहीं। इसलिए अगर मुझे भावनात्मक होने से बचने के लिए उस व्यक्ति की ज़रूरत है जिसे मैं प्रभावित कर रहा हूँ, तो मैं पहले उनका उपयोग करने से बचता हूँ।
यदि मेरे पास कोई विकल्प है तो मैं हमेशा उन लोगों से मिलने से पहले उन्हें ईमेल करता हूँ जिन्हें मैं अच्छी तरीके से नहीं जानता हूँ, खासकर यदि मीटिंग किसी व्यावसायिक प्रस्ताव या सुझाव के बारे में हो। लेकिन मैं इस बात पर ध्यान देता हूँ कि मदद मांगने या सलाह देने से पहले दोस्तों और प्रियजनों से व्यक्तिगत रूप से मिलूं। हमेशा सही रहें। प्रत्येक संरचना को एक कंकाल की आवश्यकता होती है। तर्क, भाषा और तर्क की बुनियाद पर बनाए जाते हैं। फ्रेमिंग लगभग डिलीवरी जितनी ही महत्वपूर्ण है, लेकिन प्रेरक होने का सबसे अच्छा तरीका सबसे पहले सही संदेश देना है। सबसे प्रभावी प्रेरक यह सुनिश्चित करते हैं कि संदेश को इस तरह से तैयार और वितरित किया जाए जो मायने रखता हो। प्रभावी वक्ता स्पष्ट, संक्षिप्त और सटीक होते हैं। वे ठोस डेटा, तर्क और त्रुटिहीन निष्कर्षों के कारण सफल होते हैं। Chapter five Persuasion versus manipulation. हेरफेर और अनुनय। हेरफेर की खराब प्रतिष्ठा है। यह एक डार्क कला है क्योंकि इसमें लोगों से उनकी इच्छा के विरुद्ध या उनकी जानकारी के बिना कार्य करवाना शामिल है। फिर भी इसका यह मतलब नहीं है कि हेरफेर का उपयोग हमेशा बुरे के लिए किया जाता है। कभी-कभी आप हेरफेर का उपयोग सकारात्मक उद्देश्यों के लिए कर सकते हैं, जैसे लोगों को बुद्धिमान निर्णय लेने के लिए प्रेरित करना। इससे उस व्यक्ति को भी फ़ायदा हो सकता है जिसके साथ आप छेड़छाड़ कर रहे हैं और साथ ही खुद भी। कभी-कभी हेरफेर से केवल आपको ही फ़ायदा होता है, लेकिन इससे दूसरे व्यक्ति को कोई नुकसान नहीं होता है। आपको दूसरे को चोट पहुंचाने के लिए हेरफेर का उपयोग करने की ज़रूरत नहीं है, हालांकि यह उस संबंध में भी निश्चित रूप से उपयोगी होगा। हेरफेर एक मूल्यवान कौशल है क्योंकि यह आपको बढ़त हासिल करने और जो आप चाहते हैं उसे प्राप्त करने में मदद करता है। यह आपको अपने लक्ष्यों और आकांक्षाओं को आगे बढ़ाने के लिए लोगों को उनकी पूरी क्षमता से उपयोग करने में सक्षम बनाता है। जब आप दूसरों के साथ छेड़छाड़ करते हैं तो डरपोक होना महत्वपूर्ण है।
लोग चालाकी किए जाने और ऐसे काम करने से नफरत करते हैं जिनके लिए वह सहमत नहीं है, लेकिन ध्यान रखें कि अधिकांश लोगों में जोड़-तोड़ की प्रवृत्ति होती है और जोड़-तोड़ दुर्लभ नहीं है। इसलिए इस अध्याय में शामिल हेरफेर रणनीति का उपयोग करने के लिए आप बुरे व्यक्ति नहीं हैं, आप बस जो चाहते हैं उसके पीछे जा रहे हैं। यह आपको शक्तिशाली और सकारात्मक भी बनाता है। बस अपने हेरफेर के प्रयासों को छिपाना और अपने इरादे को छिपाना सुनिश्चित करें, अन्यथा लोग आपको कठोरता से मूल्यांकन करेंगे और आप पर क्रोधित होंगे। यदि आप जोड़ तोड़ करने वाली की प्रतिष्ठा हासिल कर लेते हैं तो आप दाएं और बाएं मित्रों को खो सकते हैं। तो आइए इस आकर्षक और उपयोगी विषय पर गहराई से विचार करें। किसी को अपना मोहरा बनाएं। आप उन लोगों के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते जिनके साथ आपके संबंध नहीं हैं। इससे पहले कि आप उसे सफलतापूर्वक हेरफेर कर सकें, आपको एक तालमेल बनाना होगा और अपने विषय को प्रमुख बनाना होगा। इसका मतलब है कि आपको उस व्यक्ति के साथ किसी प्रकार का संबंध बनाने की आवश्यकता है। मनोवैज्ञानिक तरकीबों के संयोजन का उपयोग करके आप किसी व्यक्ति को अपने लिए कमज़ोर बना सकते हैं। आपका विषय आपके लिए कुछ भी करने को तैयार होगा यदि आप उसके मन को तोड़ दें और हेरफेर के अपने प्रयासों के प्रति उसे नरम कर दें। भावनात्मक हेरफेर के माध्यम से प्राइमिंग सबसे अच्छी तरह हासिल की जाती है। आप किसी की भावनाओं के साथ खेलना चाहते हैं। पहला कदम है अपने आसपास किसी को अच्छा महसूस कराना। जब कोई आपको पसंद करता है तो वह आपके प्रेरक प्रयासों के प्रति अधिक खुला होगा और आपको खुश करना चाहेगा। वह आपके साथ समय बिताना चाहेगा क्योंकि आप उसे अच्छा महसूस करवाएंगे। यह समय आपको उसके मन में अपनी बात अधिक सफलतापूर्वक पहुंचाने में सक्षम बनाता है। तो सार्थक चापलूसी से शुरुआत करें। यह देखने के लिए अपने विषय का निरीक्षण करें कि उसके लिए क्या मायने रखता है। फिर उन चीज़ों के लिए उसकी तारीफ़ करें जिनकी वह कद्र करता है और जिनकी वह परवाह करता है।
उदाहरण के लिए, यदि वे खेल पसंद करता है और सप्ताहांत में सॉफ्टबॉल खेलता है तो उसके हाँ साथ खेल के बारे में अधिकाधिक जुड़ जाएगा। इसके बाद भावनात्मक रोलर कोस्टर शुरू करें। जैसे जैसे आप इस व्यक्ति को बेहतर तरीके से जानने लगते हैं और उसे अपने साथ अधिक से अधिक जुड़ाव महसूस कराते हैं वैसे वैसे उसके आत्मसम्मान पर संदेह करना शुरू कर देते हैं। आप ऐसा उन चीज़ों का पता लगाकर कर सकते हैं जिनके बारे में वह दोषी है या जो कुछ वह करता है उसके लिए उसे दोषी महसूस करा सकते हैं। हमेशा पीड़ित की भूमिका निभाएं और उसे एक भयानक व्यक्ति की तरह महसूस कराएं। एक बच्चे की तरह चिल्लाना संभव है, लेकिन एक वयस्क की तरह व्यवहार करना और उसकी छोटी छोटी बातों पर बहुत आहत होने का नाटक करना और उससे यह कहना बेहतर है कि आपने उसे माफ़ कर दिया। यदि आप एक वयस्क होने का दिखावा करते हैं जो हमेशा ऊंचे रास्ते पर चलता है तो बेहतर दिखेंगे। वह आप पर और भी अधिक मोहित हो जाएगा और आपकी प्रशंसा करने लगेगा। अपराध बोध बहुत शक्तिशाली है, लेकिन आत्मसंदेह भी ऐसा ही है। उसके मन में संदेह के बीज बोएं ताकि वह असुरक्षित महसूस करे। उसे अपने दोस्तों और परिवार को उन भयानक चीज़ों के बारे में बताकर नफरत करना शुरू करें जो वे करते हैं या कहते हैं, ताकि वह अपने सामाजिक समर्थन नेटवर्क और अन्य लोगों के लिए अपने मूल्य पर संदेह करे। उसे ऐसी चीज़ें या बातें कहकर उसकी क्षमताओं और कौशल पर सवाल उठाने के लिए प्रेरित करें। आप जानते हैं कि आप इसमें अच्छे नहीं हैं या यह आपकी शक्तियों में से एक नहीं है। उसे बताएं कि आप बस उसकी अक्षमताओं के प्रति उसकी आंखें खोल रहे हैं ताकि आप उसे असफलता के दर्द या उसकी दुखी प्रियजनों के आसपास रहने के दर्द से बचा सकें। फिर हर छोटे अपमान के बाद तारीफ़ें करें। इससे वह बहुत भ्रमित हो जाएगा, उसे खुद पर संदेह होने लगेगा और वह आपकी बातों पर विश्वास कर लेगा क्योंकि वह आपसे जुड़ा हुआ है।
लोग सुझाव के प्रति काफ़ी संवेदनशील होते हैं। इसके लिए यह विधि अविश्वसनीय रूप से अच्छी तरह से काम करती है। इस बीच उसे अभी भी ऐसा लगता है कि आप एक अच्छे इंसान हैं जो उसकी परवाह करता है। वह आपके साथ सभी संपर्क ख़त्म करने के लिए सिर्फ इसलिए तैयार नहीं होगा क्योंकि आप समय-समय पर उसका अपमान करते हैं। वह आपके लिए जो करता है उसके लिए आप उसे कोई पुरस्कार भी देना चाहते हैं। जब वह आपको प्रसन्न करता है तो इसे दिखाएं और उसकी प्रशंसा या उपकार करें। इसके अलावा उसके लिए उपकार करें और उसे ढेर सारी सेवाएं या सहायता प्रदान करें ताकि वह आपके लिए उपकार करने के लिए अधिक तैयार हो। यह पारस्परिकता का मूल सिद्धांत है, जहां लोग उन दयालुता और उपकारों का जवाब देना पसंद करते हैं जो दूसरे उनके लिए करते हैं। आप उन चीज़ों का उपयोग सौदेबाजी के उपकरण के रूप में कर सकते हैं जो आप उसके लिए करते हैं। किसी एहसान का बदला चुकाने के लिए कभी-कभी उसे बुलाएं और वह संभवतः बदला लेने के लिए तैयार हो जाएगा। यदि वह इच्छुक नहीं है तो उसे आर द्वारा दोषी बनाएं। उसे उस उपकार को याद दिलाना जो आपने कुछ समय पहले उसके लिए किया था। भड़काने का अंतिम भाग किसी को उसकी विवेकशीलता और धारणा पर संदेह करना है। उसे बताएं कि वह कैसे गलत है और क्यों गलत है। इसके ठोस तर्क पेश करें। उसे बताएं कि वह हर समय बातें बना रहा है या गलत बातें याद कर रहा है। समय के साथ यह उसकी सुरक्षा और उसके मन की निश्चितता को ख़त्म कर देगा। इस विधि को गैसलाइटिंग के रूप में जाना जाता है और यह सबसे अच्छे तरीकों में से एक है जिससे आप किसी को प्राइम कर सकते हैं। गैस प्रकाश व्यवस्था को हल्के में ना लें। आप इसका प्रयोग समय के साथ किसी को पागल करने के लिए भी कर सकते हैं। यह आपके किसी करीबी के खिलाफ मनोवैज्ञानिक युद्ध का एक बड़ा रूप है। यहाँ तक कि अगर आप किसी की परवाह करते हैं, तब भी आप उसे चोट पहुंचाए बिना उसे प्रमुखता दे सकते हैं। उसे अपने ऊपर निर्भर बनाएं ताकि वह आपके साथ कभी ना छोड़े। इस प्रकार की निर्भरता को पूरा करने के लिए आपको किसी के साथ रोमांटिक रूप से जुड़ना होना की आवश्यकता नहीं है।
बस उसे कुछ ऐसा प्रदान करें जो उसे कहीं और नहीं मिल सकता। अपने आप को उसके लिए बहुत उपयोगी बनाएं और उसके अहंकार को बढ़ाएं ताकि वह अपनी खुशी, सुविधा या यहाँ तक कि वित्तीय स्थिरता के लिए आप पर निर्भर रहे। उसके अन्य प्रकार के समर्थन को अक्षम कर ताकि आप उसके जीवन में एकमात्र व्यक्ति बन जाएं। ज़रूरी नहीं है कि आपको उसे चोट पहुंचाने के लिए गैसलाइटिंग, अपराधबोध यात्राएं और ऐसे अन्य तरीकों का उपयोग करने की आवश्यकता होगी। प्रेरक तरीकों से किसी पर पकड़ बनाने के लिए अच्छा होना ही काफ़ी है। एक मित्र, प्रेमी या यहाँ तक कि सहकर्मी के रूप में आप इस शुरुआत को विभिन्न स्तरों पर पूरा कर सकते हैं जिसे आप थोड़ा हेरफेर करना चाहते हैं। उसके साथ आप ऐसा हल्के फुल्के ढंग से कर सकते हैं, या आप इसे किसी ऐसे व्यक्ति के साथ बहुत भारी कर सकते हैं जिसे आप जीवन भर उपयोग कराना चाहते हैं। किसी के बारे में अच्छी तरह से पढ़ें। प्राइमिंग का एक और पक्ष है जिसे आपको ध्यान में रखना होगा। इस पक्ष का संबंध पढ़ने से है। किसी को हेरफेर करने के लिए आपको किसी के बारे में अच्छी तरह से पढ़ना होगा। प्राकृतिक जोड़ तोड़ करने वाले लोग एक नज़र में लोगों को पढ़ने में माहिर होते हैं। यदि आप शुरू से ही लोगों को पढ़ने में इतने अच्छे नहीं हैं तो आप अपने विषय पर अच्छी तरह से पढ़ने के लिए समय और प्राइमिंग का उपयोग करें। आप उस व्यक्ति को बहुत अच्छी तरह से जानना चाहते हैं। वह जो कुछ भी आपसे कहता है उसे सुने और उसके खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए संभावित भावनात्मक हथियारों के लिए उसके भाषण को इकट्ठा करें। जो कुछ भी वह आप पर विश्वास करता है या गलती से आपके सामने प्रकट कर देता है, उसे किसी भी समय हथियार में बदला जा सकता है। इन हथियारों को अपनी पिछली जेब में रखें। जब आपको इनका उपयोग करने की आवश्यकता हो, आप इनका यूज़ कर सकें। सबसे अच्छे भावनात्मक हथियार कौन से हैं?
अपराध बोध संभवतः सभी में सबसे शक्तिशाली है। लोग दोषी महसूस करने से नफरत करते हैं, इसलिए उन चीज़ों का पता लगाएं जिनके बारे में वह दोषी महसूस करते हैं। इसके अलावा उन चीज़ों का पता लगाएं जिन्हें वह प्यार करते हैं या जिनकी वह कद्र करते हैं। आप उसे खुश करने के लिए और आपके लिए उसके काम के लिए उसे इनाम देने के लिए ये चीज़ें दे सकते हैं, या आप इन चीज़ों को नष्ट करके उसे अपंग भी बना सकते हैं। प्यार और जुनून लोगों को शक्ति और जीने की इच्छा देता है। इन चीज़ों को छीनने से व्यक्ति कुचला जा सकता है। उन चीज़ों के द्वारपाल बनने का प्रयास करें जिनसे वह प्यार करता है, ताकि आप उस पर अंतिम प्रकाश शक्ति प्राप्त कर सके। उदाहरण के लिए, अपने प्रियजनों तक उसकी पहुंच पर रोक लगाएं और जब वह उन लोगों से बात करता है जिन्हें आप स्वीकार नहीं करते तो उसे रोकें, लेकिन जब भी वह वही करे जो आप चाहते हैं तो उसे उन लोगों से बात करने दें जिनसे वह प्यार करता है। जो चीज़ किसी को पसंद है उसे उसके खिलाफ उपयोग करने का एक और तरीका यह है कि उन चीज़ों को महत्वहीन बना दिया जाए जिनकी उसे परवाह है। यदि वह कहता है कि इसे कोई व्यंजन कितना पसंद है तो उसे बताएं कि वह उतना अच्छा नहीं है। उन छोटी-छोटी चीज़ों को बर्बाद कर दें जो उसे पसंद है, फिर आप बड़ी चीज़ों की ओर आगे बढ़ सकते हैं। इसके अलावा उसकी राय को तुच्छ समझें। सभी लोग अपनी राय से प्यार करते हैं और उसे महत्व देते हैं और मानते हैं कि वे सही हैं। यदि आप उसे कुछ राय रखने के लिए मूर्खतापूर्ण महसूस कराते हैं तो आप उसके आत्मसम्मान को कम करने में सक्षम होंगे और उसे उसकी सहीता पर संदेह करने पर मजबूर कर देंगे। हर संभव तरीके से उसे तुच्छ समझकर उसे छोटा महसूस कराएं। आखिरकार वह आपके सोचने के तरीके पर आ जाएगा और केवल उन चीज़ों को पसंद करेगा जो आपको पसंद है, क्योंकि आपने उसे वह सब त्यागने के लिए मजबूर कर दिया है जो उसे पसंद है। आप उसे छोटा और मूर्ख महसूस कराएंगे, इसलिए वह अपने क्षतिग्रस्त अहंकार को सुधारने के लिए मान्यता और अनुमोदन के लिए आपकी ओर देखेगा।
भरोसा एक महान हथियार है जिसका आप उपयोग कर सकते हैं। अधिकांश लोग भरोसा करने की इच्छा रखते हैं। आप उसे बता सकते हैं कि वह उन विभिन्न बातों के कारण भरोसेमंद नहीं है जिन्हें उसने स्वीकार किया है। फिर अपना विश्वास जीतने के लिए उससे वही करें जो आप चाहते हैं। मान लीजिए कि आप किसी लड़के को डेट कर रहे हैं और आप उससे छेड़छाड़ करना चाहते हैं। उसे बताएं कि आप उस पर भरोसा नहीं करते क्योंकि उसने अपनी पूर्व प्रेमिका को धोखा देने की बात स्वीकार की है। उससे कहो कि तुम चिंता मत करो, वह तुम्हें धोखा दे सकता है, या दावा करें कि आपके साथ धोखा हुआ है, इसलिए अब आपके पास भरोसे के मुद्दे हैं। इस तरह वह आपका विश्वास जीतना चाहेगा। वह आपको उस पर भरोसा दिलाने के लिए हर कदम उठाएगा, जिसमें उन लोगों को भी शामिल करना शामिल है जिन्हें आप उसके जीवन में पसंद नहीं करते हैं। आप उसे उन महिला मित्रों और दोस्तों से दूर कर सकते हैं जो उसे शराब पीने और आपके बिना अच्छा समय बिताने के लिए प्रोत्साहित करते हैं, यह कहकर कि आपको इन लोगों से खतरा महसूस होता है। आप उसकी प्रतिष्ठा का उपयोग उसे हेरफेर करने के लिए भी कर सकते हैं। वह चाहता है कि दूसरे उसे पसंद करें, इसलिए आप उसे एक हथियार के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे कहें, यदि आप ऐसा करेंगे तो कार्यस्थल पर हर कोई आपसे नफरत करेगा। आप ऐसा नहीं चाहते, है ना? सबसे अधिक संभावना है, यदि वह एक सामान्य व्यक्ति है तो वह इस बात से सहमत होगा कि वह चाहता है कि लोग उसे पसंद करें, इसलिए वह ऐसा कुछ भी नहीं करने पर पुनर्विचार करेगा जिससे उसकी प्रतिष्ठा को नुकसान हो। उसे बोलकर काम करने के लिए प्रोत्साहित करें। इसका मतलब है कि इससे उसे विभिन्न प्रमुख लोगों का समर्थन प्राप्त होगा। सहकर्मियों को हेरफेर करने का एक शानदार तरीका उन्हें बॉस को खुश करने और संभवतः वेतन वृद्धि या पदोन्नति अर्जित करने के बारे में टिप्स देना है। असुरक्षाएं शानदार हथियार हैं। जो कुछ भी उससे दुख पहुंचाता है वह बहुत जल्दी स्पष्ट हो जाएगा जैसे ही आप उसे जानेंगे।
कुछ लोग अपनी असुरक्षाओं के बारे में इतने स्पष्ट होते हैं कि खास विषय को उठाए जाने के बाद शांत हो जाते हैं, तो आप शर्त लगा सकते हैं कि उस विषय के बारे में वह असुरक्षित महसूस करता है। आप यह भी अनुमान लगा सकते हैं कि उसकी स्पष्ट खामियों के आधार पर उसे क्या परेशानी है, जैसे अत्यधिक वजन या अपनी पत्नी के साथ खराब संबंध। लेकिन मुख्य रूप से आप उसे सुनकर उसकी असुरक्षाओं के बारे में जानेंगे। वह किस बारे में बात करता है उसे सुने और उन चीज़ों पर ध्यान दें जो उसे परेशान करती है या जिनके बारे में वह शिकायत करता है। ये असुरक्षाएं ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें आप उसे चोट पहुंचाने के लिए उचित समय पर सामने ला सकते हैं। आप उससे उन चीज़ों का प्रायश्चित करने के लिए कुछ करने का आग्रह भी कर सकते हैं जिनके पास उसकी कमी है या जो दोष या वह स्वयं में देखता है उसे ठीक करने के लिए। साथ ही आप उसमें जो खामियां देखते हैं उसका लापरवाही से उल्लेख करके या बहस के दौरान उसके बारे में गंदी बातें कहकर उसके मन में नई असुरक्षाएं पैदा कर सकते हैं। अंततः आपके प्रति उसके स्नेह या प्रेम का स्तर एक शक्तिशाली हथियार है। यही कारण है कि दोस्त या प्रेमी ऐसी बातें कहेंगे, यदि तुम मुझसे प्यार करते हो तो तुम ऐसा नहीं करोगे। यही कारण है कि लोग छोड़ने की धमकी देना पसंद करते हैं। आप उसे कार्रवाई के लिए उकसाने के लिए उससे अपना प्यार वापस लेने की धमकी दे सकते हैं। पीड़ित की भूमिका निभाएं। पीड़ित की भूमिका निभाना जीवन में आपका नंबर एक जेल से मुक्त हो जाओ कार्ड है, वाइल्ड कार्ड। यदि आप बन जाते हैं पीड़ित की भूमिका निभाने में माहिर, तो आप जो कुछ भी करते हैं उसे काफ़ी हद तक उचित ठहराया जा सकता है और अपने विषय को उसके द्वारा किए गए किसी भी काम के बारे में भयानक महसूस करा सकते हैं। सबसे पहले आप विश्वास कराना चाहते हैं कि आप पीड़ित हैं। आप चीज़ों को तर्कसंगत बनाकर इसे पूरा कर सकते हैं। उपयोग करें। आपकी चेतना आपके कार्यों को उचित ठहराने की प्रक्रिया करती है। अपने कार्य को माफ़ करने के लिए उन तरीकों के बारे में सोचें जिनसे दूसरे ने आपके साथ गलत किया है।
जब तक आप मानते हैं कि आप पीड़ित हैं, तब तक आप पीड़ित कार्ड खेलने के लिए दोषी महसूस नहीं करेंगे। आप यह भी स्थापित करना चाहते हैं आपकी मासूमियत और असुरक्षा। आप एक निर्दोष पीड़ित की तरह दिखना चाहते हैं जिसे जीवन से नुकसान हो रहा है, ताकि दूसरों को आपके लिए खेद महसूस हो। लोगों को सिसकती हुई कहानियाँ सुनाएं कि दुनिया आपके खिलाफ कैसे है। सुनिश्चित करें कि आपकी स्थितियाँ दूसरों पर थोपी हुई ना हो। चिढ़े नहीं और यह ना सोचें कि आप अपनी समस्याओं के लिए बस दूसरे को दोषी ठहराते हैं। इसका एक अच्छा उदाहरण इस बारे में बात करना है कि बचपन में आपके साथ किस तरह दुर्व्यवहार किया गया था, ताकि आप बता सकें कि अब आपको अच्छे प्रेम साथी और स्वस्थ दोस्त चुनने में कठिनाई क्यों हो रही है। यह आपके कार्यों को माफ़ कर देता है और आपको एक पीड़ित की तरह दिखाता है जो अपने दिमाग को नियंत्रित नहीं कर सकता या खुद की मदद नहीं कर सकता। दूसरे में सहानुभूति पैदा करें ताकि लोग आपका समर्थन करना चाहें। जब आपका विषय कुछ ऐसा करता हो जो आपको पसंद नहीं है तो पीड़ित कार्ड खेलें। उसे दिखाएं कि उसने आपको कितना गहरा दुख पहुंचाया है। आप इसे मुंह चिढ़ाने, चुपचाप व्यवहार करने या बेतहाशा नखरे दिखाने से पूरा नहीं कर पाएंगे। यदि आप किसी चीज़ के बारे में परिपक्व और शांत दिखते हैं तो पीड़ित कार्ड खेलने के लिए आपको अधिक सफलता मिलेगी। उसे स्थिर स्वर में बताएं कि उसने आपको चोट पहुंचाई है। उसे उसके उन कार्यों के लिए परिणाम प्रदान करें जो उसे पसंद नहीं होंगे। कहें कि आप उससे अपने दिल और अपने हितों की रक्षा करने की आवश्यकता महसूस करते हैं। इसके अलावा उसे एक ऐसे संत की तरह पेश करके एक राक्षस की तरह महसूस कराएं जो कभी कोई गलत काम नहीं करता। आप उसके साथ कुछ गलत नहीं करना चाहेंगे जिसे वह पीड़ित कार्ड खेलते समय आपके खिलाफ हथियार के रूप में इस्तेमाल कर सके। तो जब वह अन्य महिलाओं से बात करता है या देखता है तो आप पीड़ित कार्ड खेल सकते हैं, लेकिन इस बात से बहुत सावधान रहें कि आप कभी भी दूसरे व्यक्ति के साथ ऐसा कुछ ना करें जिससे आपको बुरा लगे। यदि आप धोखा देते हैं तो सुनिश्चित करें कि आपने जो किया उसके लिए उसे कभी भी आप पर संदेह ना हो।
उसे कभी भी उन टेक्स्ट या सोशल मीडिया पोस्ट तक पहुंचने ना दें जिनका उपयोग वह आपके खिलाफ कर सके, अन्यथा आपकी पूरी शिकार योजना ध्वस्त हो जाएगी। आप अन्य लोगों को यह बताकर भी बहुत प्रभावी ढंग से पीड़ित कार्ड खेल सकते हैं कि वह आपके साथ क्या करता है। ऐसा व्यवहार करें मानो आप उसके बारे में शिकायत नहीं कर रहे हों, बस लापरवाही से उन चीज़ों का उल्लेख करें जो वह करता है जो घृणित है। उसने जो किया उसे बढ़ा चढ़ाकर पेश करें ताकि वह भयानक लगे, लेकिन यह स्पष्ट ना करें कि आप उसके बारे में शिकायत करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बजाय ऐसा प्रतीत करें कि आप उसके कार्यों का शिकार हैं और आपको एहसास नहीं है कि आपके साथ अन्याय हुआ है। अन्य लोग आश्चर्यचकित हो जाएंगे और यहाँ तक कि क्रोधित भी हो जाएंगे कि उसने आपके जैसे एक छोटे से मासूम बच्चे के साथ ऐसा किया होगा। वे आपके सैनिक भी बन सकते हैं, उसका सामना कर सकते हैं और उसे दोषी महसूस करा सकते हैं। अपराध बोध आपका सबसे अच्छा तुरुप का इक्का है। इसे भी इस्तेमाल करें, लेकिन इसका इस्तेमाल भी सोच समझ कर करें। बार बार पीड़ित कार्ड खेलने से इसकी शक्ति खत्म हो जाती है। Chapter six, methods of persuasion, अनुनय के तरीके। बल का उपयोग करना। जोड़ तोड़ करने वाला व्यक्ति पीड़ित को कुछ विशिष्ट प्रकार के तरीके से सोचने के लिए सफलतापूर्वक मनाने के लिए कुछ हद तक बल का उपयोग करने का निर्णय ले सकता है। हालांकि यह उस विशेष क्षण की स्थिति पर निर्भर है। हालांकि इसे ऐसे मामलों में लागू किया जाता है जहां जोड़ तोड़ करने वाले और पीड़ित दोनों के विचार मेल नहीं खाते हैं, जिस प्रकार की बातचीत वे कर रहे हैं वह फलदायी नहीं लगती है, या जहां विषय मेल नहीं खाता है। बातचीत ने जो मोड़ तोड़ लिया है उसके चिढ़ना या निराश होना। अधिकांश लोगों द्वारा इसे डराने की रणनीति के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है क्योंकि यह पीड़ित को होने वाली घटनाओं के बारे में तार्किक तरीके से सोचने के लिए न्यूनतम समय देता है, जबकि पीड़ित सामान्य मानसिक स्थिति में होता है।
एक जोड़ तोड़कर्ता आमतौर पर उस विशेष उदाहरण पर अनुनय की एक विधि के रूप में बल का उपयोग करने के लिए इच्छुक होता है जब वे अनुनय की अपनी यात्रा में एक दीवार से टकरा सकते हैं। वे ऐसा तब भी कर सकते हैं जब जोड़-तोड़ करने वाले को ऐसा महसूस हो कि वह पीड़ित पर अपनी पकड़ का नियंत्रण खो रहा है, या जब पीड़ित उन्हें जोड़-तोड़ करने वाले के खंडन के ठोस सबूत पैदा करे। प्रमुख प्रश्न पूछना एक अन्य तरीका जिसे एक डार्क मैनिपुलेटर कुशलतापूर्वक उपयोग करता है, वह है प्रमुख प्रश्न पूछना। इसे आसानी से सबसे मजबूत मौखिक तकनीकों में से एक माना जा सकता है, क्योंकि वे पीड़ितों से प्रतिक्रियाओं का एक विशिष्ट सेट प्राप्त करने के लिए प्रश्न पूछते हैं। उदाहरण के लिए, एक अंधकारपूर्ण प्रेरक अपने लक्ष्य से पूछ सकता है, आपको क्या लगता है कि ये लोग कितने बुरे हैं? इस मुद्दे का मतलब पहले से ही यह है कि समस्याग्रस्त व्यक्ति निश्चित रूप से कुछ हद तक बुरे हैं। डार्क कन्वर्स इन प्रमुख प्रश्नों को इतनी कुशलता से पूछते हैं कि उन्हें तुरंत लगता है कि पीड़ित को जहाज छोड़ने के लिए उकसाया गया है और केवल प्रश्न पंक्ति में वापस आ जाते हैं जहां पीड़ित आराम की स्थिति में दिखाई देता है। डार्क मैनिपुलेटर Dark Persuasion या अनुनय को छुपाने के लिए अपने वास्तविक इरादों का भी उपयोग करते हैं। आसानी से डार्क अनुनय के संपर्क में आने के लिए अंधेरे में हेरफेर करने वाला शुरू से ही अपने असली इरादों को छुपाता है, अन्यथा वह असफल हो जाएंगे। कुशल प्रेरक व्यक्तिगत पीड़ित और परिस्थिति के आधार पर कई तरीकों से अपने वास्तविक इरादों को छिपा सकते हैं। एक आवश्यकता पैदा करें। यह उन तकनीकों में से एक है जो अक्सर जोड़-तोड़ करने वाले द्वारा इस्तेमाल की जाती है ताकि पीड़ित को अपने सोचने के तरीके को बदलने में सक्षम बनाया जा सके। यह एक आवश्यकता पैदा करता है या यूं कहें कि उस आवश्यकता की ओर आकर्षक करता है जो पीड़ित के भीतर पहले से ही मौजूद है। यदि इसे कुशल तरीके से क्रियान्वित किया जाए तो कुछ ही समय में पीड़ित को प्रेरक की हथेली से खाना मिल जाएगा।
इसका मतलब यह है कि जोड़-तोड़ करने वाले को अपने शिकार की मूलभूत ज़रूरतों को पूरा करना होगा। उदाहरण के लिए, आत्मबोध की आवश्यकता। यह तकनीक ज़्यादातर मामलों में काम करेगी और जोड़-तोड़ करने वालों के लिए अच्छी होगी, क्योंकि पीड़ित को इन चीज़ों की आवश्यकता होगी। उदाहरण के लिए, भोजन आमतौर पर एक ऐसी चीज़ है जिसकी हम मनुष्यों को जीवित रहने के लिए आवश्यकता है और लंबे समय तक इसकी कमी एक बड़ी समस्या का कारण बनेगी। यदि एजेंट विषय को यह विश्वास दिला सकता है कि उनका स्टोर सबसे अच्छा है या यदि वो अपने मान्यताओं को बदलकर अधिक भोजन या आश्रय प्राप्त कर सकते हैं तो सफलता की अधिक संभावना है। उदाहरण और शब्दों का उपयोग। शब्दों का चयन जो व्यक्ति उपयोग के लिए चुनता है, वह अनुनय का उपयोग की सफलता में एक लंबा रास्ता तय करता है। किसी एक चीज़ के बारे में बात करते समय आप वाक्यों को कई तरीकों से बना सकते हैं। अनुनय का उपयोग करने का प्रयास करते समय सही शब्दों को सही तरीके से कहने का ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। मास मीडिया और विज्ञापन द्वारा उपयोग की जाने वाली तरकीबें। मीडिया जनता को समझाने के लिए दो मुख्य तरीकों का उपयोग करता है। पहला, छवियों का उपयोग और दूसरा, ध्वनियों का उपयोग। छवियों के उपयोग से मीडिया अनुनय हमारी आहें और मस्तिष्क के दृश्य प्रसंस्करण क्षेत्र जो बहुत शक्तिशाली हैं। बस एक मिनट के लिए इसके बारे में सोचो, क्या आपने कभी किसी व्यक्ति के बारे में सोचा है बिना यह सोचे कि वह कैसा दिखता है? यही कारण है कि मीडिया द्वारा कल्पना और दृश्य हेरफेर का एक पसंदीदा तरीका बन गया है। कंपनियां अक्सर विज्ञापन में अपने उत्पाद या व्यक्तियों को विभेदित सेकंड छवियां शामिल करती है जो अंकित मूल्य से काफ़ी निर्दोष लगती है। यह आमतौर पर अचेतन अनुनय का एक रूप है। यह विभाजित सेकंड छवियां, जिन्हें आमतौर पर अधिकांश भाग के लिए मान लिया जाता है, आमतौर पर पीड़ित पर किसी न किसी तरह का नियंत्रण ले लेती हैं।
जो उन्हें उस विषय सेवा को खरीदने के लिए प्रेरित करती है। ध्वनि के उपयोग द्वारा मीडिया का अनुनय करना। ध्वनि एक और युक्ति है जिसका उपयोग मीडिया द्वारा अप्रत्याशित पीड़ितों को अनुनय करने में किया जाता है। कुछ लोग आमतौर पर ध्वनि के भीतर मौजूद शक्तियों को कम आंकते हैं, लेकिन मुझे इसका जवाब दीजिए, आपने कितनी बार कोई गाना कहीं सुना है और वह लगातार आपके दिमाग में घूमता रहता है? गाने आमतौर पर हमें प्रभावित करते हैं, भले ही हमें इसके बारे में पता ना भी हो, यह जानते हुए भी कि हम इसे सुन रहे हैं। जनता को समझाने की अपनी कोशिश में मीडिया इसी का फ़ायदा उठाता है। किसी विज्ञापन गीत में अक्सर ऐसे कई वाक्यांश कुशलतापूर्वक छिपाए और दोहराए जाएंगे जो संभवतः आपको एक कंपनी को दूसरी कंपनी से अधिक पसंद करने के लिए प्रेरित करेंगे। इसका उदाहरण मैकडॉनल्ड्स में देखने को मिलता है। धुन I am loving it को अक्सर इस तरीके से दोहराया जाता है जो पीड़ितों को लगातार अपना भोजन खरीदने के लिए प्रेरित करता है। Chapter seven, persuasion techniques. Scarcity यानी कि कमी। यह प्रभाव का एक हथियार है जिससे बहुत से लोग परिचित हैं, लेकिन कमी की मूल परिभाषा के कारण इसे अक्सर कम करके आंका जाता है। यदि किसी कारण या किसी अन्य कारण से किसी विशेष विचार या उत्पाद के उपलब्ध होने का समय सीमित है, तो सबसे अधिक संभावना है कि इसके साथ ऊंची कीमत जुड़ी होगी। मनुष्य के रूप में हमें आमतौर पर उस चीज़ का पीछा करने में लगे रहते हैं जो हमें नहीं मिल सकती। जब कमी को यह मुद्दा सामने आएगा तो यह उस संदर्भ के आधार पर सामने आएगा जिसके तहत इसका उपयोग किया गया है। इसका मतलब यह है कि यह कुछ परिदृश्यों में दूसरों की तुलना में अधिक फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इस रणनीति के सफल होने की संभावना के दो मुख्य कारण हैं। पहला तब होता है जब उत्पादों को ढूंढना आमतौर पर थोड़ा कठिन होता है। इन वस्तुओं के साथ संभवतः अधिक मूल्य जुड़ा हुआ। लोग ऊंची कीमत का श्रेय इस तथ्य को देते हैं कि वे दुर्लभ हैं। दूसरा कारण, आमतौर पर तब होता है जब कोई चीज़ सामान्य रूप से उपलब्ध नहीं होती है। इससे पीड़ित को यह एहसास होने लगता है कि वे जीवन भर का मौका गंवा देंगे। एक बार जब ये दोनों हो जाते हैं तो पीड़ित उस सेवा को अधिक महत्व देना शुरू कर देगा जो दुर्लभ है, क्योंकि इसे प्राप्त करना कठिन है। पसंद करना सबसे पहले लोग उन लोगों को पसंद करते हैं जो उनके समान हैं। आप जिस व्यक्ति को मनाने की उम्मीद कर रहे हैं उसके समान दिखने के लिए आपको उनके साथ समान आधार खोजना होगा। उदाहरण के लिए, कई विदेशियों ने सीखा है कि अधिक पसंदीदा बनने के लिए सबसे आसान तरीका स्थानीय भाषा सीखना और बोलना है। आमतौर पर इसके एग्जाम्पल हमें काफ़ी वीडियोस में देखने के लिए मिल सकते हैं। खुद को अधिक पसंद करने योग्य बनाते समय दूसरी चीज़ जिसके बारे में आपको जागरूक होना चाहिए वह है चापलूसी। यदि आप इसका सही उपयोग करेंगे तो चापलूसी आपके कई दरवाजे खोल देगी। लोग उन लोगों को पसंद करते हैं जो उनकी तारीफ़ करते हैं। यह कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, लेकिन आप एक गैर शामिल, गैर वर्णित सहकर्मी से ऐसे करने पसंद करने योग्य सहकर्मी में बदल जाएंगे जो दयालु और मददगार है। बाद में आप इस चिप को अपनी इच्छा अनुसार भुना सकते हैं। प्रतिबद्धता और निरंतरता यह वह जगह है जहां जोड़-तोड़ करने वाले व्यक्ति को इन दोनों उपकरणों का उपयोग करना होगा यदि वह चाहते हैं कि कोई व्यक्ति किसी विशेष चीज़ के बारे में अपना दृष्टिकोण बदल दे। जब चीज़ें सुसंगत होती हैं तो उन्हें समझना आसान होता है और विषय को बेहतर निर्णय लेने में मदद मिल सकती है। हेरफेर करने वालों के लिए अच्छा नहीं है कि वह अपने द्वारा उपयोग किए गए तथ्य को हमेशा बदल दें या पीड़ित को जानकारी संसाधित करने में मदद करने के लिए आवश्यक अन्य जानकारी को बदल दें। अनुनय प्रक्रिया में मदद करने के बजाय निरंतरता से लगातार दूर रहने से एजेंट झूठा और ऐसे व्यक्ति जैसा दिखेगा।
जिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता, जिसके परिणामस्वरूप अनुनय प्रक्रिया विफल हो जाएगी। संगति एक महान उपकरण है, क्योंकि यह आमतौर पर पीड़ित को सही निर्णय लेने और जानकारी को संसाधित करने की अनुमति देता है। यदि जोड़-तोड़ करने वाला व्यक्ति पीड़ित को मनाने में सफल होना चाहता है तो उसे यह सुनिश्चित करना होगा कि उसका संदेश सुसंगत हो। झूठे सबूतों के लिए कोई जगह नहीं है जो बाद में सामने आ सकते हैं और पूरी प्रक्रिया को बर्बाद कर सकते हैं। तथ्यों को सटीक और संक्षिप्त रखें और पीड़ित को समझाना ज़्यादा बेहतर है। सामाजिक प्रमाण अनुनय सामाजिक संपर्क का एक रूप है और इसलिए सामाजिक नियम, जहां वे होते हैं, का पालन करना होगा। पीड़ित अपने आसपास के लोगों से प्रभावित होगा। वे अपना काम करने के बजाय वही करना चाहेंगे जो दूसरे कर रहे हैं। पीड़ित अपने विश्वासों और कार्यों को इस आधार पर बनाएगा कि दूसरे उनके बारे में क्या करते हैं और वे कैसे कार्य करते हैं और वे कैसे मानते हैं कि भीड़ की शक्ति कहावत इस विश्वास के तहत बहुत प्रभावी हो सकती है। पीड़ित हर समय जानना चाहेगा कि उसके आसपास के अन्य लोग क्या कर रहे हैं। इस देश में वह करने का सक्षम होना जो अन्य लोग खुद को फिट करने के लिए कह रहे हैं। भले ही लोग कहेंगे कि वे कैसे अलग होना चाहते हैं और एक व्यक्ति बनना चाहते हैं, लगभग एक जुनून बन गया है। प्राधिकरण एक तरीका है जिससे छेड़छाड़ करने वाला पीड़ित को मनाने में सफल होगा। एक अधिकारी बनकर अधिकांश लोग यह मानते हैं कि किसी विषय के बारे में कोई विशेषज्ञ जो कहता है वह सच है। पीड़ित को किसी विश्वसनीय और जानकार जोड़-तोड़कर्ता की बात सुनने में अधिक आनंद आने की संभावना है। इसका मतलब यह है कि यदि जोड़-तोड़ करने वाला व्यक्ति इन दो चीज़ों के सामने ला सकता है तो वह पहले से ही अपने शिकार को सुनने और उन पर विश्वास करने की राह पर है। एंकरिंग अधिकांश निर्णय लेने वाले उदाहरणों में एंकरिंग एक संज्ञानात्मक पूर्वाग्रह है।
आप समान उत्पाद लें और उनकी तुलना करें। आपको यह देखने के लिए वहाँ से निर्णय लेना होगा कि कौन सा अच्छा है। इस तकनीक के विभिन्न उपयोग हैं। सबसे अधिक उपयोग में से एक मूल्य निर्धारण है। यदि अच्छी तरह से उपयोग किया जाए तो यह अनुनय की एक शक्तिशाली तकनीक हो सकती है। दबाव का उपयोग परिस्थिति के आधार पर प्रतिनिधि यह निर्धारित कर सकता है कि अपने साधनों पर विश्वास करके विषय को प्रोत्साहित करने के लिए कुछ दबाव का उपयोग करना एक उत्कृष्ट अवधारणा है। ऐसा तब हो सकता है जब सुझाव ठीक से मेल नहीं खाते हैं, सामान्य बातचीत कार्यात्मक नहीं है, या जब प्रतिनिधि चर्चा के मोड़ से उत्तेजित या व्यथित हो रहा है। आमतौर पर दबाव का उपयोग एक प्रकार की डराने वाली तकनीक के रूप में किया जाता है, क्योंकि यह विषय को व्यवहारिक रूप से सोचने के लिए बहुत कम समय देता है कि क्या हो रहा है। इसके विपरीत, जब एक टाइपिका एल चर्चा करती है। आमतौर पर दबाव का उपयोग निश्चित रूप से तब किया जाएगा जब प्रतिनिधि का अनुनय के विभिन्न अन्य तरीकों का उपयोग करने में बहुत कम सफलता मिली है जो आसानी से उपलब्ध है। पारस्परिकता प्रभाव का प्रारंभिक उपकरण पारस्परिकता की अवधारणा है। यह अवधारणा निर्देशित करती है कि जब एक व्यक्ति प्रतिनिधि विभिन्न अन्य व्यक्तियों को कुछ मूल्यवान विषय देता है तो विषय प्रतिनिधि को दयालुतापूर्वक वापस भुगतान करने का प्रयास करने की अधिक संभावना रखता है। यह अनिवार्य रूप से इंगित करता है, जब प्रतिनिधि विषय के लिए किसी प्रकार का समाधान करता है तो विषय निश्चित रूप से महसूस करेगा कि लंबे समय तक प्रतिनिधि के लिए तुलनीय समान करने की उनकी ज़िम्मेदारी है। हालाँकि दोनों समाधान समान नहीं हो सकते हैं। लेकिन यह सुनिश्चित करने के लिए कि प्रत्येक की प्रतिबद्धता बराबर है, उनके पास एक ही प्रकार का मूल्य है। पारस्परिकता का कार्य।
विशेष में प्रतिबद्धता की भावना पैदा करता है, जिसे प्रतिनिधि निश्चित रूप से एक प्रभावी उपकरण के रूप में उपयोग करेगा जब वे अनुनय का उपयोग करना चाहते हैं। पारस्परिकता का दिशा निर्देश बेहद कुशल है क्योंकि यह प्रतिनिधि को ज़िम्मेदारी की भावना के साथ विषय के वश में करने के साथ साथ अनुनय के कार्य के लिए विषय को सही मानसिकता में लाने में सहायता करता है। प्रतिनिधि संभवतः विषय को यह समझाने में सक्षम हो सकता है कि वह एक विशिष्ट तरीके से काम कर रहा है, क्योंकि विषय निश्चित रूप से प्रतिबद्धता की भावना को प्रभावित करेगा। समर्पण और साथ ही एकरूपता प्रभाव का निम्नलिखित उपकरण जिसकी समीक्षा की जानी है, समर्पण का भी है और एकरूपता का भी है। यदि प्रतिनिधि किसी व्यक्ति को अपने दृष्टिकोण में बदलाव के लिए प्रोत्साहित करना चाहते हैं तो उन्हें इन दोनों का उपयोग करने से सबसे अधिक आवश्यकता होगी। जब दृष्टिकोण मेल खाते हैं तो उन्हें पहचानना आसान होता है, साथ ही उनकी पसंद को बेहतर बनाने के आधार पर उनकी सहायता भी की जा सकती है। यह प्रतिनिधि के लिए उन वास्तविकताओं को लगातार बदलने के लिए अच्छा है जिनका वे उपयोग कर रहे हैं, या विषय की अनुनय प्रक्रिया में सहायता के लिए आवश्यक विभिन्न अन्य सूचनाओं को परिवर्तित करने के लिए। प्रोत्साहन की प्रक्रिया में सहायता करने के विपरीत लगातार एकरूपता से बचने से प्रतिनिधि को नकली और किसी ऐसे व्यक्ति की तरह दिखने की संभावना है जिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता है, जिससे अनुनय प्रक्रिया विफल हो जाती है। सामाजिक साक्ष्य अनुनय एक प्रकार का सामाजिक संचार है और परिणाम स्वरूप जहाँ यह हो रहा है वहाँ के सामाजिक नियमों का पालन करना सबसे अधिक आवश्यक है। यह विषय सबसे अधिक उन व्यक्तियों से प्रभावित होने की संभावना है जो उनके आसपास हैं। इस बात की अधिक संभावना है कि वे अपनी बात मानने के बजाय वही करने की इच्छा रखते हैं जो दूसरे कर रहे हैं।
विषय निश्चित रूप से उनके विचारों और गतिविधियों को इस पर आधारित करेगा कि उनके आसपास अन्य लोग क्या कर रहे हैं, ठीक उसी तरह जिस तरह से यह व्यक्ति कार्य करते हैं और यह भी कि वे कैसे सोचते हैं। उदाहरण के तौर पर, यदि विषय किसी शहर में परिपक्व होता है तो उन्हें उस स्थान के अन्य लोगों की नकल करने की सबसे अधिक संभावना होती है। दूसरी ओर, जो लोग अत्यधिक आध्यात्मिक क्षेत्र में परिपक्व होते हैं, वे अपने समय का एक बड़ा हिस्सा आशा करने, खोजने और साथ ही दूसरों की सहायता करने में बिता सकते हैं। Chapter nine, what is NLP. NLP क्या है? NLP का मतलब न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग है और यह उत्कृष्टता का एक अध्ययन है। यह इस बात पर गहराई से प्रकाश डालता है कि लोगों के महान होने और लोगों के लिए उच्च स्तर की सफलता प्राप्त करने का क्या मतलब है। यह वास्तव में यह पता लगाने की कोशिश करता है कि जो लोग सफल होते हैं वे अपने व्यवहार, अपने अचेतन पैटर्न और वे कुछ समस्याओं से कैसे निपटते हैं का एक मॉडल बनाकर क्या करते हैं। इसके अलावा यह इस बात का अध्ययन है कि मन को बदलने के लिए भाषा और विचारों का उपयोग कैसे किया जा सकता है। यह सम्मोहन से लेकर दृश्यावलोकन तक, चिकित्सीय उपकरणों में तक हर चीज़ में उपयोग करता है। यह मानव मस्तिष्क का उपयोगकर्ता मैनुअल है। जॉन ग्राइंडर और रिचर्ड बैंडलर ने इसे मनोचिकित्सा के पहले नए रूप के खोजा था। इसे 1970 के दशक में बनाया, जब उन्होंने उस समय के सबसे सफल चिकित्सकों को दो मिल्टन एरिकसन और वर्जीनिया सैटिर का अध्ययन किया। इन दोनों लोगों ने अपने मरीजों के साथ जो परिवर्तन हासिल किए वे किंवदंतीय बन गए। मिल्टन एरिक्सन ने रोगियों को तेज़ी से परिवर्तन करने में मदद के लिए सम्मोहन के लिए इसका उपयोग किया। सम्मोहन के उनके उपयोग ने मनोचिकित्सा को बदल दिया और अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन द्वारा मान्यता प्राप्त एक वास्तविक, उपयोगी और शक्तिशाली उपकरण के रूप में सम्मोहन को वैध बना दिया।
वर्जीनिया सैटिर को पारिवारिक चिकित्सा की जननी माना जाता है, जो लोगों के साथ पारिवारिक माहौल में काम करके उनके पागलपन को दूर करने में मदद करने का एक त्वरित तरीका खोजती है। उन्होंने एक बार कहा था, जब आप लोगों को उनके परिवार के साथ देखते हैं तो वे शायद ही कभी इतने पागल लगते हों। मेटा विश्लेषण की प्रक्रिया का उपयोग करते हुए वह अक्सर यह बताती थी कि लोग क्या कह रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। इनमें से अधिकांश शुरुआती तरीकों ने कई अन्य चिकित्सीय तरीकों में अपनी जगह बना ली है। NLP को अक्सर इसके व्यापक अनुप्रयोगों के कारण मुख्य धारा द्वारा नज़रअंदाज किया जाता है, लेकिन यह इसके व्यापक अनुप्रयोग हैं जो अक्सर इतने सारे लोगों की मदद करते हैं और NLP का सबसे शक्तिशाली उपकरणों में से एक बनाते हैं जिसे कोई भी अपने जीवन में सीख सकता है। लोगों ने अपने जीवन को बदलने और खुद पर अधिक नियंत्रण पाने के लिए तकनीकों का उपयोग किया है और साथ ही लोगों को बेहतर ढंग से प्रेरित करने और मनाने के लिए अन्य तरीकों का उपयोग किया है। यह कवर करने के लिए बहुत सी चीज़ों की तरह लग सकता है, लेकिन अगले कुछ चैप्टर्स में हम यह करेंगे, कई प्रमुख तकनीकों से गुजरेंगे जिनका उपयोग आप अपने जीवन पर बेहतर नियंत्रण पाने के लिए तुरंत कर सकते हैं। हम कुछ विशिष्ट पद्धतियों से भी गुजरेंगे जो कुछ बुनियादी क्रियाएं बताएंगी जिन्हें अपनाकर आप इन क्षमताओं का लाभ उठाना शुरू कर सकते हैं। संवादात्मक सम्मोहन से लेकर रीफ्रेमिंग से लेकर प्रसिद्ध और शक्तिशाली स्विस पैटर्न तक जो तकनीकें हम आपके लिए पेश करेंगे वे शक्तिशाली उपकरण हैं जो उम्मीद है कि आपको अपने जीवन में वह नियंत्रण और शक्ति प्रदान करेंगे जिसके आप हकदार हैं। NLP कैसे काम करता है? यदि आप सिर्फ पहली बार इस विषय पर आने पर NLP जादू या सम्मोहन जैसा प्रतीत हो सकता है।
जब कोई व्यक्ति चिकित्सा से गुजर रहा होता है तो यह विषय रोगी के अचेतन मन में गहराई से उतरता है और विश्वासों की विभिन्न परतों और व्यक्ति के जीवन के दृष्टिकोण या धारणा के माध्यम से बचपन के शुरुआती अनुभव का पता लगाता है, जो व्यवहार पैटर्न के लिए जिम्मेदार होते हैं। NLP में यह माना जाता है कि हर किसी के पास वे संसाधन हैं जो अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव के लिए आवश्यक हैं। यहाँ अपनाई गई तकनीक इन परिवर्तनों का सुविधाजनक बनाने में मदद करने के लिए है। आमतौर पर जब NLP सिखाया जाता है तो यह पिरामिड नुमा संरचना में किया जाता है। हालांकि उन हजारों डॉलर के सेमिनारों के लिए सबसे उन्नत तकनीकें बची हुई हैं। इस जटिल विषय को समझाने का प्रयास यह बताना है कि एनएलपीआर, जैसा कि NLP का उपयोग करने वाले लोग अक्सर खुद को बुलाएंगे, हमेशा उस व्यक्ति पर गहरा ध्यान देते हैं जिसके साथ वे काम कर रहे हैं। आमतौर पर NLP पीयर्स की एक बड़ी संख्या चिकित्सक की है। NLP उपयोगकर्ता के लिए निम्नलिखित को तुरंत निर्धारित करना आसान है। मस्तिष्क का वह भाग जो व्यक्ति मुख्य रूप से उपयोग करता है वह इंद्रिय हैं, जैसे कि आँख, नाक, मुंह, कान और त्वचा, जो किसी व्यक्ति के मस्तिष्क में अधिक प्रभावी होती हैं। जिस तरह से व्यक्ति का मस्तिष्क जानकारी संग्रहित करता है और उसका उपयोग करता है, एनएलपीआर व्यक्ति की आंखों की गति से यह सब पता लगा सकता है कि वे झूठ बोल रहे हैं या नहीं, या मनगढ़ंत जानकारी दे रहे हैं। जब NLP उपयोगकर्ता सफलतापूर्वक यह सारी जानकारी एकत्र कर लेते हैं तो वह धीरे-धीरे और सूक्ष्मता से ग्राहक की नकल करना शुरू कर देते हैं। न केवल उनकी शारीरिक भाषा को अपनाते हैं, बल्कि उनके भाषण और व्यवहार की नकल भी करते हैं, ताकि वे लक्षित भाषा पैटर्न के साथ बात करना शुरू कर सकें।
ग्राहक की प्राथमिक इंद्रियों की लक्षण करने पर वे आमतौर पर नकली सामाजिक संकेत देंगे जो आसानी से किसी को अपनी सुरक्षा कम करने पर मजबूर कर देंगे ताकि वे बहुत खुले और विचारोत्तक हो जाएं। उदाहरण के लिए, जब किसी व्यक्ति की देखने की इंद्रिय उनके सबसे प्रमुख इंद्रिय जो मानी जाती है, तो एनएलपीआर उनसे बात करने के लिए ऐसी भाषा का उपयोग करेगा जो दृश्य रूपकों से भरपूर है। वे ऐसी बात करेंगे, क्या आप देख रहे हैं कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ या इसे इस तरह क्यों नहीं देखा। ऐसे व्यक्ति के लिए जिसकी सुनने की क्षमता अधिक प्रबल है, उससे श्रवण भाषा एल के साथ संपर्क किया जाएगा, जैसे मेरी बातें सुनो या मैं सुन सकता हूँ कि तुम कहाँ से आ रहे हो। तालमेल बनाने के लिए एनएलपीआर दूसरे व्यक्ति की शारीरिक भाषा और भाषाई पैटर्न को प्रतिबिंबित करता है। यह तालमेल एक मानसिक और शारीरिक स्थिति है जिसमें मनुष्य तब प्रवेश करता है जब वह अपनी सामाजिक इंद्रियों पर नियंत्रण खो देता है। ऐसा तब किया जाता है जब उन्हें ऐसा लगने लगता है कि जिस दूसरे व्यक्ति से वे बातचीत कर रहे हैं वह बिल्कुल उनके जैसा ही है। एक बार जब एनएलपीआर ने यह तालमेल हासिल कर लिया तो वे इसे हल्के और सूक्ष्मता से आगे बढ़ाकर बातचीत का प्रभार लेंगे। इस तथ्य के लिए धन्यवाद कि वे पहले से ही दूसरे व्यक्ति को प्रतिबिंबित कर चुके हैं, जब वे व्यक्ति के व्यवहार पर एक निश्चित प्रभाव प्राप्त करने के लिए कुछ सूक्ष्म परिवर्तन करना शुरू कर देंगे। इसे कुछ समान सूक्ष्म भाषा पैटर्न के साथ भी जोड़ा जाता है जो प्रश्नों और कुछ अन्य तकनीकों के पूरे चरण को जन्म देता है। इस बिंदु पर एनएलपीआर व्यक्ति को अपनी इच्छा अनुसार किसी भी दिशा में मोड़ने में सक्षम होना होगा। ऐसा तभी होता है जब दूसरा व्यक्ति यह निष्कर्ष नहीं निकाल पाता कि कुछ चल रहा है, क्योंकि वे मान लेते हैं कि जो कुछ भी हो रहा है वह स्वाभाविक ही हो रहा है या कि उन्हें हर चीज़ के लिए सहमति भी दी है।
इसका मतलब यह है कि अन्य लोगों से चरित्र से हटकर कार्य करने के लिए NLP का उपयोग करना काफ़ी कठिन है, लेकिन इसका उपयोग किसी व्यक्ति को उसके चरित्र की सामान्य सीमा के भीतर प्रतिक्रिया देने के लिए किया जाता है। यह उन्हें किसी धर्मार्थ कार्य के लिए भी दान देने के लिए प्रेरित करने, अंततः वह निर्णय लेने के रूप में आ सकता है जिसे वे टाल रहे थे, या उन्हें रात के लिए आपके साथ घर जाने के लिए प्रेरित करना यदि उन्होंने पिछले किसी बिंदु पर इस पर विचार किया हो। इस बिंदु पर NLP उपयोगकर्ता जो करना चाहता है वह या तो प्राप्त करना या एंकर करना हो सकता है। जब वे उद्बोधन कर रहे होते हैं तो वे व्यक्ति की उदासी की भावनात्मक स्थिति में लाने के लिए नेतृत्व भाषा का उपयोग करते हैं। एक बार जब वे इस स्थिति को प्राप्त कर सकते हैं तो वे उदाहरण के लिए दूसरे व्यक्ति के कंधे को छूकर शारीरिक संकेत के साथ इसे आगे बढ़ा सकते हैं। सिद्धांत के अनुसार जब भी NLP उपयोगकर्ता उसी तरीके से किसी कंधे पर व्यक्ति को छूता है तो दोबारा ऐसा करने पर ही वही भावनात्मक स्थिति फिर से उभर आती है, हालांकि वह केवल दूसरे व्यक्ति की सफल कंडीशनिंग से ही संभव हुआ है। NLP थेरेपी से गुजरते समय चिकित्सक एक सामग्री मुक्त दृष्टिकोण अपना सकते हैं, जिसका अर्थ है कि चिकित्सक समस्या पर गंभीर नज़र डाले बिना या समस्या के बारे में बिल्कुल भी जाने बिना प्रभावी ढंग से काम कर सकता है। इसका मतलब यह भी है कि ग्राहक के लिए गोपनीयता का गुंजाइश है, क्योंकि चिकित्सक को जो भी घटना घटी है या अतीत में जो भी मुद्दा हुआ है उसके बारे में बताने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा थेरेपी शुरू होने से पहले एक समझौता होता है जो यह सुनिश्चित करता है कि चिकित्सक किसी भी जानकारी का खुलासा नहीं कर सकता है। इसलिए चिकित्सक और ग्राहक के बीच बातचीत गोपनीय रहती है।
NLP में मानव रचना की प्रकृति की पूर्णता की आवश्यकता में विश्वास है, इसलिए प्रत्येक ग्राहक को इंद्रियों की संवेदनशीलता को पहचानने और विशिष्ट समस्या को जवाब देने में उनका उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। NLP का यह भी मानना है कि दिमाग बीमारियों और बीमारियों का इलाज ढूंढ सकता है। NLP द्वारा नियोजित तकनीकें एक गैर आक्रामक दवा मुक्त थेरेपी से संबंधित है, जो ग्राहक को कम आत्मसम्मान, आत्मविश्वास की कमी, चिंता और विनाशकारी संबंध पैटर्न जैसे भावनात्मक मुद्दों से निपटने के नए तरीके खोजने में सक्षम बनाती है। यह प्रभावी शोक परामर्श में भी एक सफल उपकरण है। व्यवहार विज्ञान के क्षेत्र में अपनी जड़ों के साथ, जिसे स्किनर, पावलोव, थॉर्नडाइक द्वारा विकसित किया गया था, NLP विचार प्रक्रिया में और अंततः किसी व्यक्ति के व्यवहार में बदलाव लाने के लिए शरीर विज्ञान और अचेतन मन के संयोजन का उपयोग किया जाता है। NLP का महत्व न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग न केवल किसी व्यक्ति के अस्तित्व को समझने के लिए आवश्यक है, बल्कि यह किसी व्यक्ति के स्वभाव को समझने में भी मदद करती है। यह व्यक्ति की समस्या को मूल कारण के साथ साथ उसके अस्तित्व की नींव तक गहराई से जाने में मदद करता है। यहाँ कुछ अन्य कारण बताए गए हैं कि NLP क्यों महत्वपूर्ण है। यह लोगों को उन चीज़ों की ज़िम्मेदारी लेने में मदद करता है जिनके बारे में उन्हें लगता है कि वे नियंत्रित करने में सक्षम नहीं हो सकते। NLP की मदद से कोई व्यक्ति अतीत की घटनाओं पर प्रतिक्रिया करने के तरीके को बदल सकता है और अपने भविष्य पर एक निश्चित स्तर का नियंत्रण रख सकता है। लोगों को अपने आंतरिक दायरे के सदस्यों के साथ साथ उन लोगों की शारीरिक भाषा के बारे में भी जागरूक होने की आवश्यकता है जिनके साथ वे व्यापार करना चाहते हैं।
NLP के साथ भाषा का उपयोग नियंत्रण और उद्देश्य दोनों के साथ करना संभव है और इसके साथ आपके जीवन पर नियंत्रण रखना संभव है। याद रखें, आप एक ही मानसिकता का उपयोग करके समान गलतियाँ करने और अलग-अलग परिणाम प्राप्त करने की आशा नहीं कर सकते। NLP सत्र के दौरान फोकस पूरी तरह से क्लाइंट पर रखा जाता है क्योंकि उन्हें विषय बनाया जाता है। इससे बहुत मदद मिलती है क्योंकि उस बिंदु पर जहां एक व्यक्ति खुद के साथ एक व्यक्ति के रूप में व्यवहार कर सकता है, उसे अन्य लोगों के साथ अपने व्यवहार में अधिक स्पष्टता प्राप्त होती है। यह वित्त, बिक्री, प्रदर्शन, विवाह, स्वास्थ्य मुद्दे, पालन पोषण, ग्राहक सेवा और जीवन के हर दूसरे पहलू और चरण को बेहतर बनाने में मदद करता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि यह किसी व्यक्ति के समग्र सुधार में मदद करता है और जब कोई व्यक्ति संपूर्ण होता है तो उसकी स्वयं और अन्य लोगों के साथ बातचीत और संबंध भी संपूर्ण हो जाते हैं। यह आपके विश्वासों, विचारों और मूल्यों को लक्षित करने में सहायता करता है और किसी व्यक्ति के मस्तिष्क कार्यों को लक्षित करने के साथ-साथ कुछ व्यवहार विकसित करने में भी मदद करता है। यह इस बात को भी आकार देता है कि कैसे ये व्यवहार आदतों में बदल सकते हैं और कैसे आदतें कार्यों में बदल जाती हैं जो परिणाम के रूप में सामने आती हैं। NLP विभिन्न व्यवसायों पर लागू होता है। यह एक उपकरण है जो बिक्री, व्यक्तिगत विकास, विशेषज्ञों और स्वयं सहायता, शिक्षण, संचार, पालन पोषण और जीवन के अन्य पहलुओं में महारत हासिल करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। Chapter ten, the Barnum Effect. मान लीजिए कि सामान्य अवलोकन अब मदद नहीं करता। ऐसा हो सकता है कि हमने निष्क्रिय रूप से अवलोकन करते हुए अपने विषय से वह सब कुछ सीखा जो हम सीख सकते थे और कोई नई जानकारी प्राप्त नहीं हो सकती है। या हो सकता है कि हमारा समय सीमित हो और हमें विषय को कुछ ही मिनटों में शीघ्रता से जानने की आवश्यकता हो।
जब ऐसा होता है तो हम निष्क्रिय पर्यवेक्षक बने रहने का जोखिम नहीं उठा सकते। हमें कार्य करना होगा। इस मामले से सबसे खराब चीज़ जो आप कर सकते हैं, वह है पूछताछ का सहारा लेना, चाहे वह नौकरी के लिए इंटरव्यू हो, कोई टीवी शो हो या कोई रोमांटिक डेट हो। अपनी रुचि के व्यक्ति को पूर्व निर्मित थकाऊ प्रश्नों की श्रृंखला में उलझाने से वे जल्दी ही बोर हो जाएँगे। यदि आप पिछले अध्यायों को ध्यान से पढ़ते हैं और आपकी अवलोकन संबंधी आदतें सही हैं तो आप देखेंगे कि केवल कुछ प्रश्नों के बाद आपका विषय अलग थलग, अनैच्छिक, हतोत्साहित हो जाएगा, इत्यादि। हम सभी अपने चरित्र के बारे में स्पष्ट प्रश्नों का उत्तर देना पसंद नहीं करते हैं और जब पूछा जाता है कि आपके सबसे खराब गुणों में से पाँच का नाम बताइए तो हम साक्षात्कारकर्ता पर गुस्सा भी कर सकते हैं। यह उनका व्यवसाय भी कैसे है? यह किसी के साथ अपने मधुर मानवीय संबंधों को समाप्त करने का एक बहुत ही प्रभावी तरीका है। उन्हें भरने के लिए खाली स्थान देना, उन्हें आंसुओं से भर देना और फिर इतने आक्रामक तरीके से उनके व्यक्तिगत स्थान में घुसपैठ करना। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि हम अपना सक्रिय विश्लेषण शुरू करके संबंधित व्यक्तियों को बताएँ कि हम उन्हें समझते हैं, उनके साथ पहचान कर सकते हैं, देख सकते हैं कि वे क्या हैं और इसकी सराहना कर सकते हैं। तब हम अपनी बातचीत कैसे शुरू करते हैं और हम क्या कहते हैं जिससे तुरंत विवाद सुलझ जाए और सामने वाला हमारी ओर आकर्षित हो जाए। यहाँ हमें उस युक्ति की ओर मुड़ना चाहिए जिसका उपयोग भविष्यवक्ता और माध्यम करते हैं। वह ट्रिक जो आपको संकेत दे सकती है कि राशिफल और टैरो रीडिंग क्यों काम करते हैं। हालाँकि वैज्ञानिक रूप से उनका कोई मतलब नहीं है। इस ट्रिक को Barnum Effect कहा जाता है, जिसे फॉरेर इफेक्ट भी कहा जाता है, जिसका नाम प्रसिद्ध शोमैन फिनिस बार्नम के सम्मान में सम्मान में रखा गया है, जो तथाकथित बार्नम स्टेटमेंट्स के पहले पंजीकृत उपयोगकर्ता थे, जिसे उन्होंने अपने दर्शकों के सदस्यों को टेलीपैथिक रूप से पढ़ा।
ये एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक बर्ट्राम फॉरेर के बाद, जिन्होंने उक्त टेलीपैथी के पीछे के मनोवैज्ञानिक तंत्र का विश्लेषण किया और प्रयोगात्मक रूप से स्थिर को फिर से बनाया। उन्होंने अपने प्रत्येक छात्र को एक अनूठे व्यक्तित्व मूल्यांकन चार्ट की पेशकश की, जिसमें पूरी तरह से ऐसे कथन शामिल थे जो व्यक्तिगत लगते हैं, फिर भी लगभग किसी पर भी लागू होते हैं। बार्नम प्रभाव के काम करने के कारणों में से एक सामान्यीकृत बयानों के अलावा पुष्टिकरण पूर्वाग्रह कहा जाता है। यह दावा करता है कि हम अपने चरित्र का वर्णन पसंद आने पर उससे सहमत होते हैं, इसलिए नहीं कि वह सच है। हो सकता है कि आप प्रशंसा की आवश्यकता दिखाते हों। हम जो कुछ भी जानते हैं उसके लिए आप ज़रूरतमंद और आत्ममुग्ध भी हो सकते हैं, और फिर भी कौन इस बात से असहमत होगा कि कोई उन्हें आरक्षित, आत्मविश्वासी, मजबूत और शांत किस्म का कहे। अपने बारे में कही गई किसी अच्छी बात से असहमत होने के लिए कुछ साहस और निष्पक्षता की आवश्यकता होती है, इसलिए आमतौर पर हम सहमत हो जाते हैं। हालांकि विश्लेषण कहाँ है? अब तक हम जो बात कर रहे थे वे संपर्क स्थापित करने, बर्फ तोड़ने से संबंधित है। बार्नम के कथन के उत्तर में कही गई किसी की हाँ हमारे लिए किस काम की है। विश्लेषण तब शुरू होता है जब हम चर्चा जारी रखते हैं और चीज़ों को सीमित करते हैं। विषय के चरित्र के कुछ गुणों पर जूम करें जिनमें हमारी रुचि है। इस तकनीक को Cold Reading भी कहा जाता है, जिसको हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। कोल्ड का मतलब है कि आप ईमानदारी से अपने विषय से अपरिचित हैं और इसका उपयोग सेल्समैन, शो व्यवसायी, पत्रकार और चोर कलाकारों द्वारा समान रूप से किया जाता है। यह शुरू से ही उन्हें अच्छी तरह से जानने का दिखावा करते हुए आपको अपने विषय का अध्ययन करने में मदद करता है। इस तरह बातचीत अधिक गर्म होती है।
आप अहंकार को प्रश्न करने वाली पुष्टि, पक्षपाती टिप्पणियों को आपस में बदलकर फिर उचित और गंभीर तरीके से आलोचनात्मक निर्णय देकर विषय के बारे में वास्तविक नई जानकारी प्राप्त करके गर्मजोशी को नियंत्रित कर सकते हैं। इसलिए सक्रिय विश्लेषण अनुक्रम को अच्छी तरह से याद रखें। बर्फ को तोड़ने के लिए एक सामान्यीकृत बर्नम कथन के साथ शुरुआत करें, फिर अपने विषय की सबसे स्पष्ट सकारात्मक विशेषता पर ज़ूम करें, जिसे Cold Reading या मिररिंग द्वारा संतुलित किया जाए। Chapter 11 cold reading. Cold reading को एक चोर कलाकार का सबसे अच्छा दोस्त माना जाता है। यह वास्तविक वास्तविक अलौकिक शक्ति के उपयोग के बिना दिमाग से पढ़ने और जादुई क्षमताओं का भ्रम प्रदान करता है। इसका उपयोग अक्सर उन लोगों द्वारा किया जाता है जो भाग्य बताने और मानसिक क्रियाओं के माध्यम से जीवन यापन करते हैं। कई लोगों को इस अभिनय में पूरी तरह से बेच दिया गया है, क्योंकि यह आमतौर पर किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा किया जाता है जो दूसरों को पढ़ने में उत्कृष्टता रखता है, जिसने पर्याप्त सामान्य ज्ञान प्राप्त किया है और एक बहुत ही विश्वसनीय प्रदर्शन देने के लिए पर्याप्त अभ्यास किया है। Cold Reading का अर्थ है शिक्षित अनुमान लगाना। उनके रूप रंग, उनकी पोशाक, उनके गैर मौखिक संकेतों और लहजे और उनकी शब्दावली से अपने विषय के बारे में बहुत कुछ बताया जा सकता है। हर प्रासंगिक चीज़ों को ध्यान में रखें, होने वाले हर बदलाव पर ध्यान दें, एक सकारात्मक बयान के साथ हड़ताल का काम करें, महत्वपूर्ण प्रश्नों पर ध्यान केंद्रित करें इत्यादि। यदि आपका विषय धीमा लगता है तो याद रखें यह उनका उचित व्यक्तित्व है। एक कम पूर्वानुमानित, हर कम और मौलिक व्यक्तित्व जो सामने आया है, वे झूठ बोल सकते हैं। यदि झूठ पहले से तैयार किया गया हो तो वह सहज ज्ञान से भी झूठ बोल सकते हैं। हालांकि ऐसा कृत्य यह केवल मनोविज्ञान का एक रूप है और यदि आप चाहें तो आप स्वयं इस अधिनियम का निर्माण कर सकते हैं।
आप अवलोकन की शक्ति के माध्यम से अपने से अधिक जानने में भ्रम पैदा कर सकते हैं। अलग-अलग तकनीकों के अलग-अलग नाम हैं। कितने लोग उपस्थित हैं, यह तय करता है कि आपको इसे कैसे लेना चाहिए। उदाहरण के लिए, शॉटगनिंग लोगों से खचाखच भरे एक बड़े कमरे में की जाती है। यह अक्सर उन माध्यमों की पसंद है जो किसी दिवंगत प्रियजन से जुड़ने को भ्रम पैदा कर रहे हैं, क्योंकि वे जो भी कहते हैं, संभावना है कि कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो कथन से संबंधित हो सकता है। जब माध्यम कुछ आमतौर पर अस्पष्ट वाक्यांश बोलता है, जैसे मैं एक बुजुर्ग व्यक्ति से जुड़ रहा हूं, तो जॉन या जैक का नाम दिमाग में आता है। क्या वह किसी से बात करते हैं? वह पहचान व्यक्त करने वाले किसी भी व्यक्ति पर नज़र रखता है। जैक और जॉन नाम बहुत आम हैं और कई लोगों को अपने समय में अपने दादा को खो दिया है। फिर माध्यम एक व्यक्ति को चुनेगा और उनके चेहरे को ध्यान से देखेगा। यह वह जगह है जहां सच्चा मनोविज्ञान कदम रखता है। चाल को बनाए रखने के लिए शारीरिक भाषा को पढ़ना आवश्यक है, क्योंकि माध्यम को दर्शकों के सदस्य के प्रियजन के विवरण को सीमित करने की आवश्यकता होगी। यदि उदाहरण के लिए माध्यम एक सफ़ेद पिकेट बाड़ के बारे में कुछ कहता है, फिर भी इस व्यक्ति के चेहरे पर कोई परिचितता नहीं है, तो उसे सावधानीपूर्वक अपनी रणनीति बदलनी होगी। वह समझा सकता है कि वह कभी भी सफ़ेद पिकेट के बाड़ के भीतर नहीं रहा, लेकिन चाहता था, या कोई अन्य रिश्तेदार भी मौजूद था। यदि दर्शक सहमत हैं या उत्साहित दिखते हैं, तो इस माध्यम को पता चल जाएगा कि वे गर्म हो रहे हैं। यह कृत्य जारी है और यहाँ तक कि इसे इंद्रधनुषी चालों के नाम से भी जाना जाता है। ये विरोधाभासी वाक्यांश हैं, जैसे वह एक सज्जन व्यक्ति थे, हालांकि वह कभी-कभी कठोर पक्ष प्रदर्शित करते थे। अधिकांश लोगों ने अपने व्यक्तित्व में इन विरोधाभासी क्षणों को अनुभव किया है। हालांकि शब्द चयन इतना विशिष्ट लगता है कि ऐसा लगता है मानो यह केवल उस कथित आत्मा पर लागू होता है जिसका उल्लेख पुरुष या महिला कर रहे हैं।
Cold Reading का एक अन्य तरीका जो छोटी आबादी के लिए अधिक उपयुक्त हो सकता है, पिछले ज्ञान का उपयोग करना है, जब किसी के व्यवहार का अवलोकन करना। इस पद्धति का उपयोग अक्सर जासूसी नाटकों में किया जाता है, क्योंकि अभिनय देखने में नाटकीय और रोमांचक होते हैं और पात्र बुद्धिमान और चतुर दिखाई देता है। हालाँकि यह दिखने में जितना आसान लगता है, उससे कहीं अधिक आसान है, क्योंकि इसके लिए केवल गहन अवलोकन कौशल की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए, यदि आप किसी नए व्यक्ति से मिलते हैं और देखते हैं कि उनके बाएं हाथ के किनारे पर ग्रेफाइट का धब्बा है, तो आपको पता चल जाएगा कि वे बाएं हाथ के हैं, क्योंकि जो लोग बाएं हाथ के प्रभुत्व वाले हैं उन्हें पहले लिखे गए शब्दों के साथ अपना हाथ खींचना हुआ। लिखना जारी रखने के लिए एक बाएं हाथ के खिलाड़ी के रूप में मुझे पता होगा। यह घटना, जिसे मजाक में द सिल्वर सर्फर सिंड्रोम कहा गया है, एक निर्विवाद संकेत है कि यह व्यक्ति बाएं हाथ का है। और जब आप उनसे हाथ मिलाते हैं तो आत्मविश्वास के साथ ऐसा कह सकते हैं। आत्मविश्वासपूर्ण बयान इस व्यक्ति को चौंका देगा और वे भौतिक भौतिक संकेतकों की तलाश करने के बारे में नहीं सोचेंगे। इसका उपयोग दूसरों को खुश करने के लिए एक मज़ेदार तरकीब के रूप में या एक प्रेरक तकनीक में ले जाने के लिए एक चौंकाने वाले कारक के रूप में किया जा सकता है, क्योंकि जो लोग हाल में ही आश्चर्यचकित हुए हैं वे हमेशा निर्णय के हर कारक के बारे में नहीं सोचते हैं। किसी भी अन्य हेरफेर रणनीति की तरह Cold Reading का उपयोग किसी पर भी किया जा सकता है। Cold Reading के तरीकों से अध्ययन करने वाले कई लोगों ने इसे कैरियर के रूप में उपयोग किया है, जैसे कि मनोवैज्ञानिक, भाग्य बताने वाले और किसी भी प्रकार के धोखेबाज। इस कौशल को अपने टूलबॉक्स में जोड़ने के लिए इतना जटिल सेटअप आवश्यक नहीं है, क्योंकि आपको केवल अपने अवलोकन और शॉक फैक्टर की आवश्यकता है। एक अन्य उदाहरण यह है कि यदि आप किसी ऐसे व्यक्ति को देखते हैं जिसे आप पहले से ही जानते हैं कि वह एक छात्र है, तो आप आत्मविश्वास से कह सकते हैं कि वे देर से पढ़ रहे थे और अपने काम पर सो गए थे, क्योंकि आप उनके बाएं कान पर गणित के काम को भी छाप सकते हैं।
ये सूक्ष्म अवलोकन समय के साथ विकसित होते हैं और आप उस व्यक्ति के साथ प्रतिष्ठा प्राप्त कर सकते हैं। जितना अधिक आप किसी को जानेंगे, उतनी अधिक पृष्ठभूमि जानकारी आपके पास संग्रहित हो जाएगी। उदाहरण के लिए, मान लें कि आपका काइल नाम का एक मित्र है। काइल छः साल की एक प्यारी सी बच्ची का एकल पिता है, जिसके साथ वह हर पल बिताता है। उसका समर्थन करने के लिए वह एक कठिन डेस्क जॉब पर काम करता है, जहाँ पर पूरे दिन कागजी काम करता है और असभ्य फ़ोन कॉल लेता है। आप जानते हैं कि उसे बहुत अधिक मिठास वाली हल्की कॉफ़ी पसंद है और वह दाएं हाथ का है। आज काइल अपने बाएं हाथ में एक बड़ी कॉफ़ी लेकर आता है। आप दोनों हमेशा हर मंगलवार की सुबह को करीब दस बजे मिलते हैं। आज लगभग ग्यारह बज रहे हैं। उनकी कार के पीछे एक गुलाबी हेयर ब्रश है। जब वह आपका स्वागत करने के लिए काफ़ी करीब आ जाता है तो आपको उसके कप से उठने वाली ब्लैक कॉफ़ी की तेज़ सुगंध महसूस होती है और आप देख सकते हैं कि उसके कपड़ों पर झुर्रियाँ पड़ गई हैं। उससे पूछे बिना आप उसकी स्थिति से क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? वीडियो को यहीं पॉज करिए और सोचिए। मेरा मानना है कि उसके बॉस ने उसे बहुत देर तक रोका और एक रात पहले ही काम पर लगा दिया। उसे पहले भी पेपर कट मिल चुके हैं। हालांकि इस बार उसकी कॉफ़ी का हल्का स्पर्श भी बहुत दर्दनाक लग रहा था, इसलिए वह जितनी जल्दी हो सके काम कर रहा था। फिर भी वह उस रात देर से घर पहुंचा और अगली सुबह सो गया। उसे स्कूल ले जाने के लिए दौड़ते हुए काइल ने संभवतः अपनी बेटी का हेयर ब्रश वापस फेंक दिया था ताकि वह स्कूल जाते समय अपने बालों के साथ अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर सके। अपनी थकावट के कारण वह आपसे मिलने से पहले अपनी पसंद से कई ज़्यादा तेज़ कॉफ़ी खरीदने के लिए रुक गया। बेशक उदाहरण में अन्य संकेतकों का उल्लेख नहीं किया गया था।
आप जिन स्थितियों को अवलोकन कर रहे हैं वे अलग-अलग होंगी। साथ ही आपके द्वारा देखे जाने वाले संकेतक भी अलग-अलग होंगे। आप ऐसी जानकारी इकट्ठा करने के लिए Cold Reading का भी उपयोग कर सकते हैं जो आपके पास नहीं है, ऐसा अभिनय करके जैसे कि आपके पास है। उदाहरण के लिए, यदि आप एक कपड़े की दुकान में बिजनेस सेल्समैन हैं जिसका सामना एक शर्मीली युवा लड़की से होता है जो हाई स्कूल की उम्र के करीब है, तो आप शुरुआत में इस अवलोकन पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। आप विश्वास के साथ बता सकते हैं या पूछ सकते हैं कि क्या उसका कोई कार्यक्रम आने वाला है। आसपास के बड़े स्कूल कार्यक्रमों के बारे में जानने में भी कोई नुकसान नहीं होता है, क्योंकि हो सकता है कि कोई नृत्य हो जिसके लिए वह तैयारी करना चाहती हो। वह सिर हिला सकती है या कंधे उचका सकती है। कोई भी प्रतिक्रिया नहीं। इसके बाद आप दबाव डाल सकते हैं और पूछ सकते हैं कि क्या वह कुछ ऐसा पहनना चाहती है जो किसी का ध्यान खींच सके, क्योंकि वह शर्मीली है। उसे अपने गणित कक्षा के उस प्यारे लड़के से अपनी भावनाओं के बारे में बात करने की कठिनाई हो सकती है, या उस लड़की से श्रेष्ठ महसूस करने के लिए भी अच्छा दिखना चाहती होगी जो उसके रूप रंग को लेकर उसे परेशान करती है। किसी भी तरह यह स्पष्ट बयान तकनीकी रूप से सही होगा। इतनी जानकारी के साथ आप यह इकट्ठा कर सकते हैं कि वह खूबसूरत दिखना चाहेगी। उसके वर्तमान में पहने हुए कपड़ों पर नज़र डालने से आपके स्टाइल के मामले में उसकी पसंद का अंदाज़ा हो जाएगा। यदि वह लंबी आस्तीन और बैगी पैंट पहन रही है तो उसे कोई दिखावटी चीज़ पहनने की इच्छा नहीं होगी। आप इसके साथ वह दो तरह से काम कर सकती है। आप उसे यह समझाकर कम पीठ और बिना आस्तीन वाली पोशाक खरीदने के लिए मना सकते हैं कि जब पीला रंग उसकी आंखों में रंग लाता है तो वह कितनी आत्मविश्वासी दिखेगी। या आप सुरक्षित दृष्टिकोण अपना सकते हैं और उसके लिए लंबी आस्तीन वाली एक अच्छी पोशाक ढूंढ सकते हैं और एक ऊंची नेकलाइन।
इसे पूरे समय में लड़की ने आपको कभी नहीं बताया कि उसे क्या चाहिए या उसे एक पोशाक की आवश्यकता क्यों है, लेकिन फिर भी आपने बिक्री करने के लिए पर्याप्त सीख ली। Cold Reading केवल सेल्स क्लर्क, सेटिंग और पार्लर ट्रिक्स में ही उपयोगी नहीं है। आप इसका उपयोग अनुग्रह प्राप्त करने के लिए किसी को भी अपनी इच्छा अनुसार कार्य कराने के लिए आश्चर्यचकित करने और किसी अन्य व्यक्ति के बारे में इतना कुछ सीखने के लिए भी कर सकते हैं कि इसका उपयोग अपने लाभ के लिए कर सकें। चैप्टर ट्वेल्व, Mind Control क्या है और यह कैसे काम करता है? मन पर नियंत्रण में व्यवहार और विश्वासों को बदलने के लिए प्रभाव और अनुनय का उपयोग करना शामिल है कि कोई व्यक्ति वही हो सकता है जो वे सोचते हैं कि वे हैं, या यह कोई और हो सकता है। मन पर नियंत्रण को कुछ नामों के लिए ब्रेन वॉशिंग, विचार सुधार, जबरदस्ती, अनुनय, Persuasion जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा था, मानसिक नियंत्रण और हेरफेर के रूप में भी जाना जाता है। कुछ लोगों को लगता है कि सब कुछ हेरफेरी से होता है, लेकिन अगर यह सच है और उस पर विश्वास किया जाए तो हेरफेर के बारे में महत्वपूर्ण बिंदु खो जाएंगे। प्रभाव के दो चरम सीमाओं वाली मानसिक सत्यता के रूप में अधिक बेहतर समझाया जाता है। एक पक्ष में ऐसे प्रभाव होते हैं जो सम्मानजनक और नैतिक होते हैं और उनके और बुनियादी मानव अधिकारों के प्रति सम्मान दिखाते हुए व्यक्ति को बेहतर बनाने के लिए काम करते हैं। दूसरे पक्ष में ऐसे प्रभाव शामिल हैं जो अंधेरे और विनाशकारी हैं, जो किसी व्यक्ति से बुनियादी मानव अधिकारों को दूर करने का काम करते हैं, जैसे स्वतंत्रता, तर्कसंगत विचार की क्षमता और कभी-कभी उनकी समग्र पहचान। मन पर नियंत्रण के बारे में सोचते समय इसे अन्य लोगों पर प्रभाव डालने के एक तरीके के रूप में देखना बेहतर होगा जो उनके सोचने के तरीके या जीवन जीने के तरीके जैसे किसी चीज़ को बाधित करेगा।
प्रभाव उसी आधार पर काम करता है जो लोगों को इंसान बनाता है, जैसे कि उनका व्यवहार, विश्वास और मूल्य। यह उनके व्यक्तिगत प्राथमिकताओं को चुनने या महत्वपूर्ण निर्णय लेने के तरीके को बाधित कर सकता है। मन पर नियंत्रण किसी को कुछ ऐसा कहने या करने के लिए मनाने के लिए शब्दों और विचारों का उपयोग करने से ज़्यादा कुछ नहीं है जिसे उन्होंने स्वयं कभी कहने या करने के बारे में कभी नहीं सोचा होगा। वैज्ञानिक रूप से सिद्ध तरीके हैं जिनका उपयोग अन्य लोगों को प्रभावित करने के लिए किया जा सकता है। मन पर नियंत्रण का नकलीपन प्राचीन कलाओं या यहाँ तक कि जादुई शक्तियों से कोई लेना देना नहीं है। वास्तविक मन पर नियंत्रण उस शब्द का आधार है जिसे बहुत से लोग सुनना पसंद नहीं करते। वह शब्द है मार्केटिंग। कई लोग इससे जुड़े नकारात्मक अर्थों के कारण उस शब्द को सुनना पसंद नहीं करते। जब लोग मार्केटिंग सुनते हैं तो वह स्वचालित रूप से मान लेते हैं कि यह बिजनेस स्कूल में पढ़ाए गए विचारों से संदर्भित करता है। लेकिन मार्केटिंग का आधार यह तय करना नहीं है कि बाजार के किस हिस्से को लक्षित किया जाए या यह तय करना कि कौन से ग्राहक इस उत्पाद को खरीदेंगे। मार्केटिंग का आधार एक बहुत ही सरल शब्द है, वह शब्द है हाँ। यदि कोई विक्रेता नियमित ग्राहक से उनके द्वारा खरीदे गए उत्पाद का संक्षिप्त समर्थन लिखने के लिए कहता है तो उम्मीद है वे हाँ कहेंगे। अगर कोई अपने जीवन साथी से काम पर जाने के लिए कुछ बिजनेस कार्ड लेने के लिए कहता है तो उम्मीद है वे हाँ कहेंगे। यदि आप किसी भी प्रकार का ब्लॉग लिखते हैं तो किसी अन्य ब्लॉगर से अपने ब्लॉग पर अपना लिंक प्रदान करने के लिए कहते हैं तो उम्मीद है वे हाँ कहेंगे। जब पर्याप्त लोग हाँ कहेंगे तो व्यवसाय या ब्लॉग बढ़ना शुरू हो जाएगा और फिर अधिक हाँ के साथ यह बढ़ता, फलता और फूलता रहेगा। यह मार्केटिंग का बहुत सरल आधार है। मार्केटिंग अन्य लोगों को कुछ खरीदने या किसी और के लिए कुछ फ़ायदेमंद करने के लिए दिमाग पर नियंत्रण का उपयोग करने से ज़्यादा कुछ नहीं है और तकनीकों को आसानी से सीखा जा सकता है।
मन पर नियंत्रण की पहली तकनीक लोगों को यह बताना है कि आप उनसे क्या चाहते हैं। कभी भी लोगों से इस पर विचार करने या कुछ समय लेने के लिए ना कहें। यह एक निश्चित मस्तिष्क नियंत्रण हत्यारा है। जब उन्हें कुछ सोचने के लिए कहा जाएगा तो वे ऐसा नहीं करेंगे, इसे भुला दिया जाएगा और फिर ऐसा कभी नहीं होगा। इसका मूर्खतापूर्ण या आलसी होने से कोई लेना देना नहीं है और इसका संबंध बहुत अधिक व्यस्त होने से है। इसलिए सबसे अच्छी रणनीति आक्रामक रुख अपनाना और उनके लिए सोचना है। हर चीज़ को शुरुआत में ही समझाना चाहिए। यह कभी ना माने कि दूसरा ब्लॉगर अपने आप समझ जाएगा कि लिंक जोड़ने से क्या लाभ होगा। किसी से यह अपेक्षा ना करें कि वह आंख मूंद कर प्रदर्शन करेगा और केवल एक प्रशंसा पत्र मांगने से। हालांकि इससे सकारात्मक प्रतिक्रिया मिल सकती है, लेकिन संभवतः उत्पाद के लिए एक अच्छी तरह से तैयार प्रशंसा पत्र नहीं मिल पाएगा। इसके बजाय ब्लॉग को समझाने, उदाहरण दिखाने और ठोस कारण बताने के लिए तैयार रहें। इस विलय में दोनों पक्षों का लाभ क्यों होगा, क्या कहना है और कब कहना है, इस पर नोट्स के साथ दृश्यों के प्रदर्शन को विस्तृत रूप से प्रदर्शित करें ताकि दूसरे व्यक्ति को केवल जानकारी प्रस्तुत करनी पड़े। ग्राहक को पहले से ही प्राप्त प्रशंसा पत्रों की कुछ विविधताएं प्रदान करें और उनसे एक को चुनने और इसे थोड़ा व्यक्तिकृत करने के लिए कहें जो वांछित है। उसे समझाने में हमेशा विशिष्ट रहें। स्पष्ट करें या यह वांछित क्यों है। दिखाओ ये कैसे काम करेगा। व्यक्ति को बताएं कि वह कैसे करना है और उन्हें ऐसा क्यों करना चाहिए। यदि सही ढंग से किया जाए तो यह बिल्कुल वैसा ही लगेगा जैसे एक मित्र दूसरे मित्र को सलाह दे रहा है और कौन सा रास्ता अपनाना अच्छा है, और उत्तर हाँ ही मिलेगा, केवल इसलिए क्योंकि हाँ कहने का बहुत अर्थ है। हिमस्खलन के बारे में सोचो। अब तक के सबसे ऊंचे पर्वत की चोटी पर चढ़ने के बारे में सोचें। अब शीर्ष पर पहाड़ पर मौजूद सबसे भारी पत्थर की खोज करने के बारे में सोचें। अब चित्र इस शिलाखंड को धकेलने के लिए अलौकिक शक्ति को बुला रहा है, इसे उस स्थान से हटा रहा है जहां यह वर्षों से आराम कर रहा है।
एक बार जब यह शिलाखंड ढीला हो जाता है तो यह चट्टान के किनारे पर आसानी से लुढ़क जाता है और पहाड़ से नीचे जाते हुए हजारों अन्य शिलाखंडों से टकराता है और चट्टानों के एक सुंदर झरने में पहाड़ के आधे हिस्से को अपने साथ ले जाता है। कल्पना कीजिए कि आप वहाँ बैठे हुए उस हिमस्खलन या माउंट एवरेस्ट पर खुशी से मुस्कुरा रहे हैं। तो जो अभी अभी हुआ है, मार्केटिंग और मन पर नियंत्रण एक हिमस्खलन पैदा करने जैसा है। हाँ, मैं उत्तर देने वाले पहले व्यक्ति को प्राप्त करना कठिन हो सकता है, लेकिन प्रत्येक आगामी हाँ आसान और आसान होता रहेगा। और हमेशा शीर्ष से शुरू करें, नीचे से कभी नहीं। शीर्ष पर शुरुआत करना अधिक कठिन है और शुरुआत में सकारात्मक प्रतिक्रियाओं की तुलना में अधिक नकारात्मक प्रतिक्रियाएं आने की अधिक संभावना है। लेकिन जब हिमस्खलन शुरू होता है तो शीर्ष पर शुरुआत करने से भी बहुत अधिक इनाम मिलता है और परिणाम पहाड़ के नीचे से शुरू होने वाली शुरुआत से कहीं अधिक बड़े होंगे। हाँ, छोटी चट्टान को धकेलना आसान होता है, फिर इसे किसी अन्य छोटी चट्टान पर, फिर किसी अन्य चट्टान पर धकेल कर बनाया जा सकता है। यह तरीका काम कर सकता है, लेकिन शीर्ष पर सफल होने की तुलना में इसमें अधिक समय लगेगा। कोई भी कभी भी सुरक्षित रहने के लिए तालाब में सबसे छोटी मछली के लिए मछली पकड़ने नहीं गया या दूसरी भूमिका के लिए ऑडिशन नहीं दिया। हर कोई वह सर्वोच्च पुरस्कार चाहता है। इसके लिए जाने से ना डरें। दूसरी ओर, पहली बार में पूरा पत्थर कभी ना मांगे, इसका एक भाग मांगो। यह सीधे तौर पर विरोधाभासी लग सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमेशा छोटे टुकड़े से शुरुआत करें। शुरुआत को हर किसी के लिए देखने के लिए आसान बनाएं। परिणाम देखने के लिए अन्य लोगों को अपनी अंतर्दृष्टि का उपयोग करने दें। जब पहली बार अच्छा हो जाए तो धीरे धीरे अधिक मांगें। किसी ऐसे व्यक्ति के लिए अतिथि स्थान लिखने के बारे में सोचें जिसके पास अपना ब्लॉग है। संपूर्ण पांडुलिपि पहले भेजने से अस्वीकृति का जोखिम अधिक होता है। छोटी शुरुआत करें। उन्हें विचार पर चर्चा करते हुए एक या दो पैराग्राफ भेजें, फिर विचार की रूपरेखा तैयार करें और उसे एक ईमेल में भेजें।
फिर पूरा ड्राफ्ट लिखें जिसे आप चाहते हैं कि वे भी उपयोग करें और इसे साथ भेजें। किसी ग्राहक से प्रशंसा पत्र मांगते समय ईमेल में कुछ पंक्तियाँ मांगकर शुरुआत करें। फिर ग्राहक से उन कुछ पंक्तियों को एक प्रशंसा पत्र में विस्तृत करने के लिए कहें जिसमें कम से कम आधा टाइप किया गया पृष्ठ शामिल हो। जल्द ही ग्राहक एक घंटे के वेबकास्ट के लिए तैयार होंगे जिसमें उत्पाद के गुणों और आपके महान ग्राहक सेवा कौशल की प्रशंसा की जाएगी। हर चीज़ की एक समय सीमा होनी चाहिए जो मौजूद है। यहाँ महत्वपूर्ण शब्द वास्तविक शब्द है। हर किसी ने विक्रेता को सुना है जिसने कहा था कि जल्दी निर्णय लें क्योंकि हो सकता है कि सौदा बाद में उपलब्ध ना हो या कोई अन्य ग्राहक आ रहा हो और उन्हें यह मिल जाए। यह पूरी तरीके से मनगढ़ंत बात है और हर कोई जानता है कि यह सच है। कोई अन्य ग्राहक आने वाला नहीं है और सौदा गायब नहीं होगा। इसमें तत्कालिकता की कोई वास्तविक भावना शामिल नहीं है, लेकिन हर कोई ऐसा करता है। ऐसी बहुत सी स्थितियाँ हैं जहाँ लोगों को किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा नकली समय सीमा दी जाती है जो सोचता है कि इस कार्य को पूरा करने के लिए तत्कालिकता की भावना दी जाएगी। यह न केवल पूरी तरीके से अप्रभावी है, बल्कि पूरी तरह अनावश्यक है। सच्ची तत्कालिकता पैदा करना एक साधारण मामला है। मुफ्त चीज़ों को केवल सीमित समय के लिए ही उपयुक्त उपलब्ध रहने दें। ग्राहकों से प्रशंसा पत्र के लिए पूछते समय इसे प्राप्त करने और उपयोग करने में सक्षम होने के लिए अंतिम संभवित दिन का उल्लेख करना सुनिश्चित करें। कुछ लोग सहायता करने में असमर्थ होंगे, लेकिन लोगों को भाग लेने में असमर्थ होना शुरुआत ना कर पाने से बेहतर है। हमेशा प्राप्त करने से पहले दें और यह कभी मत सोचना कि देना फिफ्टी फिफ्टी है। बदले में हमेशा अपेक्षा से कहीं अधिक दें। किसी संतुष्ट ग्राहक से प्रशंसा पत्र मांगने से पहले असाधारण ग्राहक सेवा के अनेक कार्य करना सुनिश्चित करें। किसी ब्लॉग लेखक से लिंक मांगने से पहले कई बार उनके लिंक को अपने लिंक से लिंक करें।
यह किसी की मदद करने के बारे में नहीं है, इसलिए वे आपकी मदद करेंगे। यह सब उतना उदार होने के बारे में है कि जिस व्यक्ति से मदद मांगी जाती है वे संभवतः नहीं नहीं कह सकता। इसका मतलब अतिरिक्त कम हो सकता है, लेकिन यह वह तरीका है जिससे दूसरे लोगों को प्रभावित किया जा सकता है। हमेशा औसत से कहीं अधिक बड़ी चीज़ के लिए खड़े रहें। कुछ कैसे करें, इस पर बस एक और ब्लॉग ना लिखें। एक स्टैंड लेने के लिए एक महत्वपूर्ण मुद्दे का उपयोग करें और अद्वितीय तर्क और उत्साही जुनून के साथ अपने रुख का बचाव करें। केवल कैसे करें मैनुअल ना लिखें। एक विशेष विचार चुनें और उस दर्शन को जीने वाले, समान विचार वाले अन्य लोगों के उदाहरणों का उपयोग करके लोगों को उस पर बेचें। कभी भी शर्म महसूस ना करें। इसका मतलब यह नहीं है कि मूर्खता की हद तक अत्यधिक बहिर्मुखी होना या व्यापारिक लेन देन में विवेक का पूर्ण अभाव होना। मन पर नियंत्रण के मामले में बेशर्मी का तात्पर्य पूर्ण विश्वास से है कि कार्रवाई का यह तरीका सबसे अच्छा संभव तरीका है और हर किसी को इससे बहुत लाभ होगा। यह अब तक का सर्वोत्तम संभव ब्लॉग लिखने और यह मानने के बारे में है कि हर किसी को अपने जीवन को बेहतर बनाने में सक्षम होने के लिए इसे पढ़ने की ज़रूरत है। यह किसी विशेष उत्पाद पर इतनी गहराई से विश्वास करने के बारे में है कि यह भावना हो कि इसका उपयोग करने से सभी को लाभ होगा। यह अंदर से जानता है कि यह विश्वास अब तक का सबसे सही विश्वास है और हर किसी को इस पर विश्वास करना चाहिए। मन पर नियंत्रण इस विचार का उपयोग करता है कि मनोवैज्ञानिक साधनों का उपयोग करके किसी के निर्णय और भावनाओं को नियंत्रित किया जा सकता है। यह सुनिश्चित करने के लिए बातचीत या मानसिक प्रभाव की शक्तियों का उपयोग कर रहा है कि बातचीत का परिणाम दूसरे व्यक्ति की तुलना में एक व्यक्ति के लिए अधिक अनुकूल है। मार्केटिंग मूलतः यही है। किसी और के दिमाग को नियंत्रित करने में सक्षम होने का मतलब है केवल मानवीय भावनाओं की शक्ति को समझना और उन भावनाओं पर खेलने में सक्षम होना है। यदि मानवीय भावनाओं की बुनियादी समझ हो तो लोगों पर मानसिक प्रभाव डालना आसान है। क्रोधित लोग तभी पीछे हटेंगे जब उनके क्रोध का विषय भयभीत ना हो। क्रोधी लोग दूसरों के डर से पलते हैं।
अपराध बोध एक और महान प्रेरक है। इसी तरह किसी को ना सोचने या महसूस ना करने के लिए दोषी महसूस कराना उन्हें हार मानने के लिए प्रेरित करने का एक शानदार तरीका है। किसी के मन पर नियंत्रण का उपयोग करने का एक और तरीका यह बताना है कि वे स्थिति के लिए कितने मूल्यवान हैं। धन्यवाद। अगर आपने ये Audiobook यहाँ तक सुनी है तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि यह आपको कैसी लगी।